हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास क्लास टेंथ का अगला One Shot जिसका नाम है त्रिकोणमिति का परिचय। बेहद इंपॉर्टेंट चैप्टर है बच्चों, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर इसको बोल सकते हो। एट्थ नंबर जो हमारा चैप्टर है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके बाद जो अगला नाइन्थ चैप्टर है वो भी त्रिकोणमिति का अनुप्रयोग है, मतलब इस चैप्टर का काफी सारा यूज वहां पर भी होना है। और आगे की कक्षाओं में भी जब हमें आगे इलेवंथ में पहुंचेंगे, ट्वेल्थ में पहुंचेंगे, तो वहां भी इसका भर भर के उपयोग है। यहां से हमारा बेसिक पार्ट त्रिकोणमिति परिचय का स्टार्ट होता है। त्रिकोणमिति के परिचय की बात होती है, उसका इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है, तो उसको बाकायदा बहुत अच्छे से हम इसको रिवाइज करेंगे। ठीक है, एक बात तो ये हो गई। और सभी लोग आ जाइए जल्दी से, स्टार्ट करनी है अपनी क्लास। और इस क्लासेस में क्या होता है ना, जो One Shot होते हैं, इसमें आपकी बैठने की भी परीक्षा होती है कि आप कितनी देर तक बैठ सकते हैं एक क्लास में, कब तक आपका दिमाग जो है वो चीजें लेता रहेगा। ठीक है, क्योंकि One Shot जो होगा, देखो पूरा चैप्टर तो कराना ही है। ठीक है, पूरा चैप्टर इसका जितने भी है, जितना भी रिवीजन वाला पार्ट है, जितना भी आपका कॉन्सेप्ट वाला पार्ट है, जो भी डिफरेंट डिफरेंट के क्वेश्चंस हैं वो सारे आपको कवर कराने ही है। तो इसलिए चैप्टर थोड़ा सा लेंदी हो जाता है, मतलब लेक्चर थोड़ा सा लेंदी हो जाता है, इसलिए आपकी बैठने की भी इसमें परीक्षा होती है। ठीक है, तो लेकिन परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। जो मैं ये चैप्टर लाया हूं ना, इसमें मैंने सारे टाइप के कॉन्सेप्ट रखे हैं, मतलब पूरी 8.1, 8.2, 8.3 सारी एक्सरसाइज के सारे मिक्स क्वेश्चन है, सारे कॉन्सेप्ट कवर हो जाएंगे। जब आप ये पूरा चैप्टर जो पढ़ लोगे ना, जब पूरा लेक्चर्स आप अटेंड कर लोगे ना, तो जब उठोगे ना तो आपको लगेगा आखिर में कि नहीं, हमने यहाँ पर, यहाँ से हमने देखा, जो हमने ये त्रिकोणमिति का जो परिचय वाला पार्ट था वो पूरा रिवाइज कर लिया है। जब तक पूरा रिवीजन हो ना जाए, ऐसा नहीं है कि जल्दबाजी में कुछ भी रिवाइज हो जाए, जब तक आपका विद कॉन्सेप्ट रिवीजन ना हो जाए, जब तक आपको लगे ना कि, जब तक फील ना हो जाए कि सर हाँ जो आपने पढ़ाया वो सारी चीजें अच्छे से हमको क्लियर हो गई, तब तक मजा नहीं आएगा। मुझे नहीं आएगा तो फिर तुम्हें कहां से आ सकता है। तो फिर चलते हैं अपने लेक्चर की ओर। आ जाइए सभी लोग, बैठ जाइए और बताना जरूर मुझे कमेंट करके कि किसने पूरा लेक्चर आखिरी तक देखा। ये जरूर मुझे लास्ट में कमेंट करके लिख के बताना कि नहीं सर मैंने पूरा लेक्चर आपका एक बार में ही पूरा अटेंड किया। ठीक है, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं अपने इस चैप्टर को। तो जो त्रिकोणमिति का परिचय वाला जो हमारे पास चैप्टर है, जैसा कि मैंने बताया कि बहुत ज्यादा तो इंपॉर्टेंट है, एक तो बेहद इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर। ठीक, दूसरी बात ये इसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे, क्या-क्या करने वाले हैं, तो हम तीन चीज इसमें बेसिकली कवर करेंगे। पहली चीज हमारे पास क्या है, पहली हमारे पास है त्रिकोणमिति अनुपात। त्रिकोणमिति अनुपात समझ रहे हैं, जो साइन थीटा, कॉस थीटा, जो छह त्रिकोणमिति अनुपात होते हैं, sec theta, tan theta, cot theta, ये छह त्रिकोणमिति अनुपात के बारे में इसमें हम पढ़ेंगे। ठीक, जिसको हम 8.1 एक्सरसाइज बोलेंगे। 8.1 एक्सरसाइज में क्या है, त्रिकोणमिति के अनुपात के बारे में ही हमें बताया गया है। दूसरा पार्ट हमारे पास क्या है, कुछ विशिष्ट कोणों के त्रिकोणमिति अनुपात। इसका मतलब क्या है कि कुछ विशिष्ट कोणों के त्रिकोणमिति अनुपात, विशिष्ट मतलब कुछ स्पेशल, जैसे कि साइन 30, कॉस 30, टेन 30, टेन 60, इन सब पर जो हमारे पास इनके अनुपातों के जो मान होती है, जो वैल्यू होती है इन त्रिकोणमिति अनुपातों की, उनकी हम बात करेंगे इस 8.2 एक्सरसाइज में। ठीक, तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे बड़ी जो एक्सरसाइज है त्रिकोणमिति सर्वसमिकाएं। तो सर्वसमिकाएं जो हैं, जो trigonometry आइडेंटिटीज जो हैं, जैसे sine square theta plus cos square theta equal to one होता है, one plus tan square theta sec square theta होता है, one plus cot square theta cosec square theta होता है, उनकी बात हम करेंगे 8.3 अपनी अंतिम एक्सरसाइज में। ठीक, तीनों एक्सरसाइज की बात करेंगे, बेसिक से चलेंगे और पूरा कवर करते हुए चलेंगे। ठीक है, थोड़ा शॉर्ट में रिवाइज करेंगे क्योंकि One Shot है तो थोड़ा शॉर्ट में ही करना पड़ेगा, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन इतना जाएंगे जिससे आपको पूरा फील हो जाए, पूरा सबको समझ में आ जाए और पूरा सबको रिवाइज हो जाए। चलें फिर अपने लेक्चर की ओर। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सभी लोग बैठ जाइए ध्यान से, पूरी क्लास को आपको देखना है, बस साथ साथ सुनते रहना है, केवल ज्यादा कमेंट नहीं करनी है, ज्यादा कमेंट पर ध्यान नहीं देना है क्योंकि कमेंट करने से अभी कोई फायदा नहीं है। आप जितना क्लास में ध्यान से सुनोगे, जितना जितना दिमाग से देखोगे, सब चीजें आपको उतनी फील होती जाएंगी। ठीक है, ज्यादा लिखना कमेंटबाजी में नहीं पढ़ना, सिर्फ लेक्चर को आप ध्यान से देखो पूरा लेक्चर, फिर मुझे लास्ट में बताना आखिरी में कि कैसा लगा लेक्चर, उसके बाद ही आपको पता चलेगा। ठीक है, चलें फिर। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं त्रिकोणमिति के परिचय से स्टार्ट करते हैं कि आखिर में त्रिकोणमिति है क्या। सबसे पहले ये थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि त्रिकोणमिति शब्द का मतलब क्या है, थोड़ा सा इस शब्द का मतलब समझ लेते हैं। जैसे हम लिखते हैं त्रिकोणमिति, trigonometry बोलते हैं इंग्लिश में, पता है ना। ठीक, एक बेसिक मतलब समझे कि त्रिकोणमिति, अच्छा सर ये शब्द जो आपने लिखा है इसका मतलब क्या है। तो आपको पता है, आप लोगों ने टेंथ में संधि विच्छेद भी पढ़ रखा होगा। आपको इसमें देखो तो ये तीन चीजों से मिलकर बना है, एक तो त्रि ऊपर आगे लिखा है, फिर कोण लिखा है, फिर हमारे पास मिति लिखा है। इसका मतलब यह है, त्रि मतलब तीन, कोण मतलब कोण बोल सकते हो या भुजा भी बोल सकते हो। कोण होंगे तीन तो तीन ही भुजा होने वाली है। ठीक, तीन कोण। और मिति मतलब होता है हमारे पास क्या सर, मिति मतलब होता है मापन। तो एक प्रकार से त्रिकोणमिति का बेसिक मतलब जो है तीन कोणों को मापना या तीन भुजाओं को मापना। सिंपल सा बस इतना सा ही मतलब है कि त्रिकोणमिति का मतलब क्या है कि तीन कोणों का मापन या तीन भुजाओं का जो मापन है उसे ही हम त्रिकोणमिति कहते हैं। बस इतनी सी बात आप याद रखो। और एक सिंपल सी चीज कि तीन कोणों की बात आएगी जहां, जहां तीन भुजाओं की बात आएगी वहां पर किसकी बात हम करेंगे, त्रिभुज की, क्योंकि त्रिभुज में ही तो तीन भुजाएं होती हैं, त्रिभुज में ही तो हमारे पास तीन कोण होते हैं। तो सबसे पहले किसकी बात आएगी, त्रिभुज की। और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, जब भी हम बात करेंगे त्रिकोणमिति की तो आपको बस एक ही त्रिभुज आपके दिमाग में आना चाहिए, वो कौन सा है, समकोण त्रिभुज, और कोई त्रिभुज नहीं। जो समकोण त्रिभुज का अध्ययन है एक प्रकार से वही त्रिकोणमिति है। जो समकोण त्रिभुज का हमने मापन किया, उसको अलग-अलग भुजाओं का जो मापन किया, वही हमारे पास बेसिकली त्रिकोणमिति है, वहीं से त्रिकोणमिति की उत्पत्ति हुई है। तो किसकी बात करेंगे, समकोण त्रिभुज की। तो समकोण त्रिभुज को सबसे पहले समझ लेते हैं कि समकोण त्रिभुज में क्या-क्या चीजें होती हैं, क्या लंब होता है, क्या कर्ण होता है, क्या आधार होता है, उसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। मान लो हमारे पास कोई समकोण त्रिभुज है, ये हमने एक समकोण त्रिभुज बनाया।
ठीक, ये हमारे पास एक समकोण त्रिभुज है। एक और ले लेते हैं, दो बना लेते हैं। ठीक, दो हमने समकोण त्रिभुज यहां पर बना लिए। सिंपल सी बात में समकोण त्रिभुज में क्या होता है आप सबको पता है कि जो एक कोण होता है वो 90 डिग्री का होता है। समकोण त्रिभुज का मतलब ही यही होता है कि एक कोण जो होता है वो सर क्या होता है, 90 डिग्री का होता है, समकोण होता है, इसीलिए उसे समकोण त्रिभुज बोलते ही हैं। तीन भुजों से घुरी आकृति को हम त्रिभुज बोलते हैं। इसमें एक कोण अगर ये 90 डिग्री का है तो वो समकोण त्रिभुज हो जाता है। तो समकोण त्रिभुज में सर हम इतना जानते हैं कि एक कोण 90 डिग्री का होता है। अगर हम इसे कोण यहां पर बी दे दें, इसको हम ए बिंदु दे दिया, इसको सी दे दिया, इसको भी हमने बी दे दिया, इसको भी ए दे दिया, इसको भी सी दे दिया। अब ध्यान से, एक तो समकोण होता है, बाकी के दो कोण न्यून कोण होते हैं। ए और सी कौन है, न्यून कोण है, ठीक, 90 डिग्री से छोटे कोण। तो एक तो हो गया समकोण, बाकी के दो कोण कौन हो गए, न्यून कोण हो गए। अब आगे की बात करते हैं। अब इसमें होता क्या है कि सबसे बड़ी बात, अब हम किस कोण के सापेक्ष बात कर रहे हैं वो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि दो कोण होते हैं, एक तो 90 हो गया उसको छोड़ दो, ए और सी दो न्यून कोण होते हैं। किस न्यून कोण के सापेक्ष बात कर रहे हैं उसकी बात करें, किस न्यून कोण के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। मान लो हम इस न्यून कोण की रिस्पेक्ट में बात करें, ए की रिस्पेक्ट में, यहां पर हम मान लो सी की रिस्पेक्ट में बात करें, ए की रिस्पेक्ट में अगर बात करें तो सबसे पहले बिना सोचे समझे एक चीज समझो कि जो 90 डिग्री का कोण होता है ना, तो 90 डिग्री के कोण के सामने वाली भुजा को हम क्या कहते हैं सर, कर्ण कहते हैं। सर 90 डिग्री के सामने वाली भुजा को हम क्या कहते हैं, कर्ण कहते हैं। बस इतनी बात तो समझ लो, दो चीजें फिक्स है। जो समकोण त्रिभुज है उसमें जो कोण समकोण होगा उसके सामने वाली भुजा को हम क्या कहेंगे, कर्ण। यहां पर भी इसके सामने वाली भुजा को क्या कहेंगे, कर्ण कहेंगे। अब जैसे न्यून कोण हमने ये लिया है, अगर ए को हमने कोण लिया है, कोण ए के सापेक्ष और भुजाएं हम देख रहे हैं, तो कोण ए के जो हमारे पास ये कोण है, इस कोण के सामने वाली भुजा को हम क्या कहते हैं सर, लंब कहते हैं। इस कोण के सामने वाली भुजा को हम क्या कहते हैं, लंब। बची हुई भुजा को हम आधार बोल देते हैं। जो भुजा बच गई हमारे पास उसको क्या बोल देते हैं, आधार। ये हमारे पास आधार हो जाती है। सेम ऐसे अगर यहां पर कोण सी के सापेक्ष बात कर रहे हैं तो कोण सी के सामने वाली भुजा क्या हो जाएगी, लंब। जो एक भुजा बच गई वो आधार हो गई। बस यही बेसिक मतलब है। 8.1 में हमें सिर्फ इतनी चीज सबसे पहले पता होनी चाहिए कि यहां पर हम किस कोण की बात कर रहे हैं। जैसे कि यहां पर कोण ए के सापेक्ष जब हमने बात की तो कोण ए के सामने वाली भुजा लंब, यहां पर कोण सी की बात की तो कोण सी के सामने वाली भुजा लंब हो गई। 90 डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण, 90 डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण, और जो बच गई भुजा वो आधार हो गई। सिंपल सी बात। तो क्या हो गया सर, 90 डिग्री के सामने वाली भुजा सामने वाली भुजा क्या होती है सर? कर्ण होती है। और लंब कौन सी होती है? ये जो कोण ए ले रहे हैं, या फिर ये इसको थीटा अगर मान लो या थीटा मान लेते हैं, इसको थीटा मान लेते हैं, इसको भी न्यून कोण को थीटा मान लेते हैं। तो थीटा के सामने वाली भुजा, थीटा के सामने वाली भुजा कौन होती है? लंब होती है, ठीक। और बची वाली भुजा हमारी आधार हो जाती है। तो ये बेसिक मतलब पता चल गया, क्योंकि यही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा यही इंपॉर्टेंट है कि जिस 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 भी कोण की हम बात कर रहे हैं, कोण ए की बात कर रहे हैं, अगर जैसे साइन ए लिखा है मतलब कोण ए की बात हो रही, साइन सी लिखा है मतलब कोण सी की बात हो रही। साइन के आगे जो लिखते हैं थीटा की जगह पर वो कोण ही तो होते हैं, थीटा कोण ही तो होता है, A B C alpha beta कुछ भी लिख दो, वो सारे क्या होते हैं? कोण होते हैं। तो सी लिखा है तो हमारे पास इसके सापेक्ष बनेगा कि उसके सामने वाली भुजा लंब हो जाएगी तो ए बी भुजा लंब हो जाएगी। अगर इस ए के सापेक्ष बात हो रही तो बी सी भुजा हमारे पास लंब हो जाएगी। बस लंब और आधार हम समझ लिए तो बाकी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि कर्ण और हमारे पास जो ये समकोण है वो तो हमें दिखते ही, फिगर से देखते ही पता चल जाएगा, वो तो सबके लिए सेम रहने वाला है कि ये कर्ण है, ये समकोण है, समकोण के सामने वाली भुजा कर्ण है। अब चलते हैं त्रिकोणमिति अनुपात पर, जो हमारा पहला टॉपिक है। तो क्या है त्रिकोणमिति अनुपात? जो हमारे पास त्रिकोणमिति अनुपात है ना, ये जो समकोण वाली जो भुजाएं हैं ना, कौन सी भुजाएं? कर्ण, लंब, आधार, इन्हीं भुजाओं के अनुपात को ही हम त्रिकोणमिति अनुपात कहते हैं, और कुछ नहीं है। क्या है कि कर्ण का अगर लंब के साथ अनुपात देख ले तो वो त्रिकोणमिति अनुपात है, कर्ण का आधार के साथ अनुपात देख ले वो भी एक त्रिकोणमिति अनुपात है, आधार का लंब के साथ देख ले तो वो भी एक त्रिकोणमिति अनुपात है। तो ये इन भुजाओं की जो लंबाई है इसको नापो पटरी से, इसको नापा, इसको नापा, और इन दोनों का अनुपात ले लिया, मतलब इन दोनों का भाग कर दिया, अनुपात मतलब भाग। अगर इनका भाग कर दिया तो वो क्या बनाते हैं? त्रिकोणमिति अनुपात ही बनाते हैं। तो बेसिकली कितने त्रिकोणमिति अनुपात होते हैं? छह ही होते हैं। क्यों छह होते हैं वो भी अभी समझ लेंगे। छह से ज्यादा क्यों नहीं होते, पांच क्यों नहीं होते, सात क्यों नहीं होते, नौ क्यों नहीं होते, चार क्यों नहीं होते, छह ही क्यों होते हैं, वो भी अभी समझ में आ जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं त्रिकोणमिति अनुपात की। तो कौन कौन से होते हैं? मान लो sine theta, cos theta, tan theta, ठीक। फिर मान लो हमारे पास यहां पर है कॉट थीटा, सेक थीटा और कॉसेक थीटा। इसको याद करने की ट्रिक वैसे सबको पता होगी, मुझे पता है कि सबको पता होगी कि सर साइन थीटा अगर लिखना है तो कैसे लिखते हैं। सर इसकी एक बेसिक सी ट्रिक है, वो आप सब जगह लिख लिया करो जब भी क्वेश्चन किया करो कि लाल बटे कक्का, ये बस बेसिक सी ट्रिक है। लाल मतलब एल का मतलब क्या होता है लंब, ए का मतलब क्या होता है आधार, के का मतलब क्या होता है कर्ण। बस इसी से हमारा सॉल्व हो जाएगा। बस और एक ये याद रखना है पैटर्न कि पहले साइन, फिर कॉस, फिर टेन, फिर पीछे से आ जाओ कॉट, सेक, कॉसेक, ठीक। साइन, कॉस, टेन, फिर नीचे इधर से आ जाओ कॉट, सेक, कॉसेक। साइन का उल्टा या बोल सकते हो कॉसेक, और यहां से बोल सकते हो कि कॉस का उल्टा सेक, टेन का उल्टा कॉट। बस इसी बेसिक ट्रिक से हम सारी बता सकते हैं कि साइन थीटा बराबर क्या होता है सर, देख सकते हैं एल बटे के, मतलब कि लंब बटे कर्ण, ठीक। कॉस थीटा बराबर क्या होता है सर, आधार बटे कर्ण, आधार और बटे का कर्ण। टेन थीटा बराबर सर क्या होता है, टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार, तो लंब बटे आधार। कॉट थीटा बराबर सर क्या होता है, आधार बटे लंब, आधार बटे लंब। सर सेक थीटा बराबर कर्ण बटे आधार, कर्ण बटे आधार। और कॉसेक थीटा बराबर कर्ण बटे लंब, कर्ण बटे लंब। अब सीधी सी बात ये समझो, ये हमारे पास छह त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं जो सबको मुंह जबानी याद होने चाहिए, रटे होने चाहिए, बिल्कुल रटे होने चाहिए, बिल्कुल भी उसमें वो नहीं होना चाहिए। नहीं रटे बस ये फार्मूला या ट्रिक याद होनी चाहिए। कोई दूसरी ट्रिक आपके दिमाग में है कोई दिक्कत नहीं, ऐसा नहीं कि इसी ट्रिक से याद हो। आपको अगर कोई दूसरी ट्रिक पता है तो आप उससे भी याद कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन लाल बटे कक्का आसान ट्रिक है, एल ए एल लंब मतलब एल मतलब लंब, ए मतलब आधार, के मतलब की हो गया कर्ण। और आराम से इसका आप देख के त्रिकोणमितीय अनुपात लिख सकते हो। सर ये छह ही त्रिकोणमितीय अनुपात क्यों बने, क्योंकि हमारे पास कितनी भुजाएं, तीन, तीन भुजाओं से टोटल छह ही अनुपात बन सकते हैं, छह ही कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, इससे ना कम बनेंगे ना ज्यादा। या तो कर्ण बटे लंब, जैसे देख रहे हो यहाँ पर कि लंब बटे कर्ण, एक इसका उल्टा हो गया कर्ण बटे लंब, एक आधार बटे कर्ण, एक कर्ण बटे आधार हो गया, एक लंब बटे आधार, एक आधार बटे लंब हो गया। बस इससे ज्यादा और कुछ बनेगा ही नहीं। आप कितना भी ट्राई कर लो, ये छह ही कॉम्बिनेशन बनेंगे। तो टोटल हमारे पास छह त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं, जो भुजाओं का ही अनुपात होता है, जो समकोण त्रिभुज होते हैं उनकी भुजाओं के अनुपात को ही हम क्या कहते हैं, त्रिकोणमितीय अनुपात बोलते हैं। और यहां पर इनको sine, cos, tan, cot, sec और कॉसेक से रिप्रेजेंट किया जाता है। ये एक स्टैंडर्ड बनाया गया कि इसके द्वारा इसको रिप्रेजेंट किया जाएगा। थीटा का मतलब समझ रहे हो, थीटा कोण है। यहां पर अगर ये थीटा है, यहां पर अगर ये थीटा है तो इसके अनुसार कर्ण लंब ये होंगे, ये थीटा है तो इसके अनुसार कर्ण आधार लंब ये होंगे। बस इतनी सी बात है। इसी कॉन्सेप्ट पे पूरी पहली एक्सरसाइज हमारे पास डिपेंड है और कुछ भी नहीं है। बस इसी कोण याद रखना है कि थीटा कौन सा लिया उसके अनुसार लंब कौन होगा। थीटा के सामने वाली भुजा लंब होती है, यहाँ थीटा के सामने वाली भुजा ये लंब हो जाएगी। बस इसी कॉन्सेप्ट पे चलते हैं, पहले एक्सरसाइज शुरू करते हैं। बस हो गया, इतना ही कॉन्सेप्ट है पहले एक्सरसाइज के लिए। चलते हैं, क्या कह रहा है, पहला क्वेश्चन है, सारी पहले 8.1 के क्वेश्चन मिक्स लगाएंगे।
इतने क्वेश्चन लगा लेंगे कि ताकि सारे कॉन्सेप्ट के कवर हो जाए, ठीक है। कोई दिक्कत तो नहीं, किसी को कोई समस्या तो नहीं लग रही, कोई ऐसा तो नहीं लग रहा कि सर कुछ भी चल रहा है, फील आ रहा है, मजा आ रहा है, बस जरूर बताते रहना जो भी चल रहा है। उसके अलावा सारे टाइप के क्वेश्चन करेंगे। पहला मतलब जितने डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन बन सकते हो, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लोग कवर कर लेंगे आज की क्लास में। क्या कह रहा है, पहला क्वेश्चन पढ़ो ध्यान से। क्वेश्चन सर कह रहा है त्रिभुज एबीसी में जिसका कोण बी समकोण है, ठीक। एक एबीसी हमारे पास त्रिभुज है, ठीक, हमने मान लिया कि एबीसी त्रिभुज है, इसका कोण बी हमारे पास समकोण है, हमने इतना मान लिया। कह रहा है ए बी भुजा 24 सेंटीमीटर है, बीसी 7 सेंटीमीटर है, तो निम्नलिखित के मान हमें ज्ञात करने हैं। साइन ए का मान ज्ञात करो, कॉस ए का ज्ञात करो, साइन सी और कॉस सी, कोण के मान चेंज हो रहे हैं। सिंपल यहां पर कोण ए लिया गया, यहां पर कोण सी लिया गया। बस बेसिक सी बात है कि यहां पर कोण ए के सापेक्ष हम सारे मान निकाल लेंगे, कोण सी के सापेक्ष मान निकाल लेंगे, सारे तो निकालने नहीं है, सिर्फ साइन सी और कॉस ए का चाहिए तो निकाल लेंगे, साइन ए और कॉस ए का चाहिए तो निकाल लेंगे। पहले पहले भाग की बात कर लेते हैं, दूसरा पार्ट बाद में देखेंगे। पहले भाग की बात करते हैं, कोण ए सापेक्ष की बात करते हैं। मान लो हमने इसको ए ले लिया, इसको सी ले लिया, कोई दिक्कत नहीं है कि आप इसको ले, ए ले लें, इसको सी ले लें, आंसर में कोई चेंज नहीं आएगा। आप इसको सी लें, इसको ए लें, या इसको सी लें, इसको ए लें, कुछ भी जो आपके दिमाग में आए वो ले लेना, लेकिन कोण बी को समकोण लेना, क्योंकि ये क्वेश्चन में लिखा है कि कोण बी हमारे पास क्या है, समकोण है। कह रहा है ए बी 24 सेंटीमीटर है, ए बी हमारे पास ये भुजा दी गई है कि ये 24 सेंटीमीटर है, ठीक। कह रहा है बीसी 7 सेंटीमीटर, बीसी हमारे पास 7 सेंटीमीटर है, मतलब कि अगर हम कोण ए की बात कर रहे हैं, कोण ए के सापेक्ष चल रहे हैं, साइन ए और कॉस ए की बात कर रहे हैं, ठीक, क्योंकि पहले वाला पार्ट में कोण कौन है, ए है, तो ए के सापेक्ष अगर बात करें तो ये वाली भुजा कौन सी है, ये वाली भुजा सर लंब है, क्योंकि कोण के सामने वाली भुजा क्या होती है, लंब। 90 डिग्री के सामने वाली भुजा सर कर्ण होती है, और बची वाली भुजा को हम क्या बोलते हैं सर, आधार बोलते हैं। बस इतनी सी बात है, क्वेश्चन अपना सॉल्व हो जाएगा, इसके आगे कुछ है ही नहीं। पाइथागोरस प्रमेय तुम लोग नाइन्थ से पढ़ते हुए आए हो, आराम से कर लोगे। अब क्या लगानी है सर, पाइथागोरस प्रमेय और कुछ नहीं। तो त्रिभुज कौन सा त्रिभुज है, एबीसी में, तो त्रिभुज एबीसी में पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से ध्यान से देखना। पाइथागोरस प्रमेय क्या कहती है कि कर्ण का जो स्क्वायर होता है ना सर, कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है लंब का स्क्वायर और आधार के स्क्वायर के योगफल के। तो सिंपल कर्ण का स्क्वायर मतलब कि एसी का स्क्वायर, एसी का स्क्वायर सर है वो बराबर है किसके सर, लंब का स्क्वायर बीसी का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर मतलब एबी का स्क्वायर, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। एसी का स्क्वायर तो हमें ज्ञात करना है क्योंकि लंब और आधार हमें पता है, तो एसी ऐसे रहने दो, एसी का स्क्वायर। बीसी का स्क्वायर कितना है सर, बीसी हमारे पास 7 है तो 7 का स्क्वायर हो जाएगा। एबी कितना है, 24 है तो 24 का स्क्वायर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं।
ठीक, एसी का स्क्वायर बराबर सर आ गया, सात का स्क्वायर होता है उनचास और चौबीस का स्क्वायर होता है पांच सौ छिहत्तर। स्क्वायर याद है सभी को तीस तक, तीस तक तो याद रखना ही है। एसी बराबर एसी स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, नौ और छह पंद्रह, चार सात चार ग्यारह एक बारह, पांच एक छह, छह सौ पच्चीस। तो एसी का मान कितना आ जाएगा सर, अंडर रूट छह सौ पच्चीस। और छह सौ पच्चीस किसका वर्गमूल होता है सर, पच्चीस का वर्गमूल होता है। मतलब ये हमारे पास क्या आ गया, ये सर कर्ण आ गया एक प्रकार से। क्या आ गया सर, कर्ण वाली भुजा हमने सर पाइथागोरस प्रमेय से आराम से निकाल ली। अब हमें लंब पता है, लंब पता है, आधार पता है, कर्ण पता है, आप कुछ भी पूछ लो हमसे। अब तो हम सहनशाह है, अब हमसे कुछ भी पूछ लो। क्या पूछना है, अब इसे साइन ए पूछना है तो पूछ लो साइन ए, हमें कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि सर हम साइन ए तो जानते ही हैं, हमें कुछ नहीं पता तो हमें लाल बटे कक्का तो पता ही है कि लाल बटे कक्का होता है। ये जब भी इस प्रकार का क्वेश्चन हो साइड में कहीं लिख लो, काट देना बाद में, उसको कोई दिक्कत नहीं। क्या कहता है, लंब बटे कर्ण, तो लंब हमारे पास क्या है, बीसी लिख दो, और कर्ण हमारे पास क्या है, एसी। तो लंब हमारे पास कितना आया है सर, लंब हमारे पास सात दिया ही था, कर्ण हमने निकाल लिया है कितना, पच्चीस। सो सात बटे पच्चीस क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा साइन ए निकल के यहां से आ जाएगा कि साइन ए कितना है, सात बटे पच्चीस। अब क्या निकालना है, कॉस ए, तो कॉस ए निकाल लो। कॉस ए बराबर क्या हो जाएगा सर, कॉस ए फर लाल बटे कक्का से हम जानते हैं कि आधार बटे कर्ण, तो आधार क्या है, आधार है हमारे पास ए बी और कर्ण है हमारे पास कितना, ए सी। ए बी हमारे पास कितना है, चौबीस, और ये है पच्चीस, तो चौबीस बटे पच्चीस। तो दोनों हमने यहां से मान निकाल लिए, ये आ गया साइन ए कॉस ए और ये आ गया साइन ए, ये हमने दोनों निकाल लिए। समझ में आया सभी को, सभी को क्लियर हुआ ये पहला क्वेश्चन कैसे करना था, क्योंकि कोण ए की बात हुई थी इसलिए लंब ये था, कोण बी के सामने भुजा कर्ण थी, ये वाली हमारी आधार थी, उसके अकॉर्डिंग हमने कर लिया। ये तो हो गई ये वाला पहला वाला पार्ट। अब बात कर लेते हैं सेकेंड वाले पार्ट की। सेकेंड वाले पार्ट में हमें साइन सी के सापेक्ष देखना है, मतलब कोण ये लेना है। दोबारा से एक त्रिभुज बना लेते हैं। अब तो सेकंड पार्ट सिंपल हो जाएगा क्योंकि तीनों भुजाएं हमें पता होंगी, भुजाएं तो सेम ही रहेंगी, ये चौबीस है, ये सात है, ये पच्चीस है, ये भुजाएं तो पता हो गई। अब कर्ण आधार लंब आपस में बदलेंगे, कर्ण वैसे भी नहीं बदलेगा, लंब आधार बदलेगा, बस उसको चेंज कर लेते हैं। ये हमने बनाया समकोण त्रिभुज, इसमें हमें पता था कि बी तो समकोण है ही, कर्ण वाला कर्ण रहेगा ये, तो कर्ण हमने कितना निकाला है सर, कर्ण हमने पच्चीस निकाला है। ये ए था हमारे पास, ये सी था। इस बार कोण सी की बात करनी है, ठीक, ये पच्चीस सेंटीमीटर हमने निकाल लिया है कि ये हमारे पास पच्चीस सेंटीमीटर है। इसको सेंटीमीटर भी लिख लेना है, यहाँ पे कर्ण हटा दो, सेंटीमीटर डाल लो, यूनिट इंपॉर्टेंट है, ठीक। अब यहां से क्या हो जाएगा, ये पच्चीस सेंटीमीटर है, अब ये अगर सी अगर हमने सर लिया, ये न्यून कोण है, तो ये वाली भुजा क्या हो जाएगी, लंब हो जाएगी, और ये वाली भुजा क्या हो जाएगी, आधार। कर्ण तो सर कर्ण ही रहेगा ही, उसमें तो कोई चेंज रहेगा नहीं। अब हमारे पास क्या है, बीसी भुजा हमारे पास किसके बराबर है सर, बीसी भुजा सात सेंटीमीटर के बराबर है, ये सात सेंटीमीटर है, ये हमारे पास चौबीस सेंटीमीटर है।
बस अब तो कोई दिक्कत नहीं, अब तो पाइथागोरस तो लगानी नहीं है, सीधे कॉस और किसके मान निकालने, साइन सी का निकालना है, निकाल लो। साइन सी लंब बटे कर्ण, तो लंब इस बार ए बी और कर्ण हमारे पास ए सी, तो कर्ण ए सी हो गया। ए बी की लंबाई हमारे पास कितनी है सर, 24, कर्ण की लंबाई 25, 24 बटे पच्चीस हो गया। Cos C, sir cos C के अकॉर्डिंग हमारे पास क्या होता है, कॉस सी जो होता है वो आधार बटे कर्ण होता है, तो आधार हमारे पास है बीसी और कर्ण हमारे पास है ईसी, बीसी हमारे पास है 7 और कर्ण है 25, तो ये हमारे पास क्या आ गए, ये साइन सी और कॉस सी निकल कर आ गए। बस पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया। आराम से बस इसी कॉन्सेप्ट से सॉल्व करना है, बस ये याद रखना इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्या है, ये कोण, कि कोण सी लेना है तब लंब आधार कर्ण कौन से होंगे, जब कोण ए लेना है तब हमारे पास आधार लंब और कर्ण कौन से होंगे। वो हमने सीख लिए पहले कि 90 डिग्री के सामने वाली भुजा लंब रहने वाली है, जो न्यून कोण लिया उसके सामने वाली भुजा हमेशा 90 डिग्री के सामने वाली भुजा हमेशा कर्ण रहेगी, जो न्यून कोण लिया उसके सामने वाली भुजा लंब रहेगी, बची वाली भुजा हमारी आधार हो जाएगी। क्वेश्चन हमारा इसी से सॉल्व हो जाएगा। सिंपल पाइथागोरस थ्योरम लगनी है जो आप खूब लगाए हो, आराम से सिंपल सी है, सॉल्व कर लोगे सारे लोग। चले आगे, इस टाइप का एक क्वेश्चन हो गया। अगले टाइप के क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, आकृति एक हमें दी गई, कह रहा है 8.13 हमारे पास एक आकृति हमें दी गई है, इस आकृति में 10p और कॉट आर का मान ज्ञात कीजिए। हमें 10p और कॉट आर का यहां पर मान ज्ञात करना है, जबकि हमें यह आकृति पता है। अब आकृति में हमें क्या दिख रहा है, एक समकोण त्रिभुज, ये समकोण 90 डिग्री होती है भुजा, पता ही है आपको। तो चलो आकृति के अनुसार कर लेते हैं। आकृति में कह रहा है ये 12 सेंटीमीटर है, ये 13 सेंटीमीटर है, ठीक, ये 12 है वो 13 है, तो हमें ये निकालनी पड़ेगी, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन यहाँ पर कोण की बात किसकी की गई है, एक बार P लिया गया है, एक बार R लिया गया है। पहले 10p के लिए बात कर ले, देखो यहाँ पर कोण चेंज हो गया, यहाँ पर कोण P है, यहाँ पर कोण R है, यहाँ पर कोण P है, तो P के लिए पहले बात कर लेते हैं। ये मान लो कोण P ये हमने लिया, इस P के अकॉर्डिंग यहां पर ये वाली भुजा कौन सी हो जाएगी सर, लंब हो जाएगी। ये तो कोण, ये तो कर्ण रहेगी और ये कौन सी हो जाएगी, आधार हो जाएगी। तो पहले क्या करते हैं, पाइथागोरस प्रमेय लगा के कम से कम ये क्यू आर भुजा तो निकाल लेते हैं। जब क्यू आर भुजा आ जाएगी तब तो सब फिर देख ही लिया जाएगा। तो पहले करते हैं ऐसा काम कि त्रिभुज जो हमारे पास कौन सा त्रिभुज है, त्रिभुज पी क्यू आर, तो त्रिभुज पी क्यू आर में पहले पाइथागोरस प्रमेय निकाल के इस भुजा का काम खत्म करो। जैसे भुजा आ जाएगी फिर हमसे कोई भी अनुपात पूछ लेगा, हम निकाल लेंगे, हम उसके तो महारथी हैं। तो आराम से लगाते हैं पाइथागोरस प्रमेय। पाइथागोरस प्रमेय से तो पाइथागोरस प्रमेय जब हमने लगाई तो हमारे पास क्या है सर, कर्ण का स्क्वायर जो होता है, तो कर्ण यहां पर क्या लिखा है, पी आर लिखा है, ये तो पता ही है कर्ण हमारे पास पी आर, तो पी आर का जो वर्ग है वो हमारे पास क्यू आर के वर्ग और पी क्यू के वर्ग के बराबर है, पी क्यू के योग वर्ग के। अब पी आर का वर्ग हमें पता है कि ये तेरह का वर्ग है, क्यू आर तो हमें निकालना है, और पी क्यू हमें कितना दिया गया, ये सर बारह का वर्ग हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा 169, तेरह का वर्ग कितना होता है एक सौ उनहत्तर, क्यू आर तो हमें निकालना ही है। बारह का वर्ग कितना होता है एक सौ चौवालीस, वन फोर्टी फोर, इसको इधर ले आओ तो 169 sixty nine minus one forty four equal to Q R का वर्ग। तो यहां से हमारे पास क्यू आर निकल आएगा, क्यू आर इक्वल टू आ गया सर अंडर रूट कितना आ जाएगा, ये माइनस कर लेते हैं यहीं पे, तो कितना हो जाएगा ये 25 हो जाएगा, तो 25 इक्वल टू क्या आ जाएगा क्यू आर का वर्ग। ठीक, तो यहां से आ गया क्यू आर का वर्ग, क्यू आर का वर्ग, ये भी आ गया क्यू आर का वर्ग। तो क्यू आर इक्वल टू हमारे पास कितना आ गया अंडर रूट पच्चीस, जो कि पांच के बराबर होता है। तो ये आ गई भुजा हमारे पास पांच के बराबर, ये भुजा हमने निकाल ली पांच सेंटीमीटर की। ठीक, ये लंब वाली भुजा हमारे आ गई कोण पी के अकॉर्डिंग। अब पहले टेन पी निकाल लेते हैं, ठीक है, निकालो टेन पी, लिख लेते हैं यहीं पे टेन पी। टेन पी हमारे पास क्या हो जाएगा सर, टेन पी जो है ना, टेन के लिए हमारे पास जो लाल बटे कक्का बनेगा, लिख लिया करो हर जगह तो आराम रहेगी, क्योंकि कभी कंफ्यूजन ना रहे। लंब बटे आधार, लंब हमारे पास क्या है पी क्यू, आधार हमारे पास, लंब हमारे पास क्या है यार क्यू आर है, क्योंकि कोण पी ले रहे हैं तो कोण पी के अकॉर्डिंग लंब क्या है क्यू आर, तो क्यू आर और आधार हमारे पास क्या है पी क्यू, पी क्यू, तो टेन पी इक्वल टू क्या आ जाएगा sir, ten P equal to आ जाएगा क्यू आर, क्यू आर हमारे पास कितना है पांच और पी क्यू कितना है बारह, तो पांच बटे बारह आ जाएगा। अब निकालते हैं cot R, cot R, cot R के लिए एक काम करो, पहले ये लंब हटा लो, क्योंकि कोण हमें कौन सा लेना है इस बार आर लेना है। ये आधार हटा दिया, कर्ण तो कर्ण ही रहेगा, इसको हमने हटा दिया। अब हमें क्या करना है, अब हमें कोण कौन सा लेना है सर, कोण इस बार आर लेना है। अगर कोण आर ले रहे हो तो लंब कौन सी हो जाएगी, ये वाली भुजा, क्योंकि कोण के सामने वाली भुजा, इस न्यून कोण के सामने वाली भुजा लंब होगी, ये क्या हो जाएगी आधार हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। अब लगा दो अपना formula, cot R equal to sir क्या हो जाएगा सर, कॉट आर हो जाएगा आधार बटे लंब, तो आधार हमारे पास क्या है पांच और लंब हमारे पास क्या है बारह, तो पांच बटे बारह ये भी आ जाएगी। समझ में आई बात कैसे हुआ? ये हमने पहले पाइथागोरस प्रमेय लगाई, हमने जो हमारे पास भुजा अज्ञात थी कौन सी, क्यू आर वाली, क्योंकि दो भुजाएं तो पता थी, क्यू आर वाली भुजा नहीं पता थी, तो पाइथागोरस प्रमेय लगा के हमने क्या किया, यहां से क्यू आर यहां पर निकाल लिया। जब क्यू आर हमारे पास आ गया तो क्यू आर से हुआ क्या कि क्यू आर आने से ये वाली भुजा पता हो गई। एक बार हमने P जब कोण लिया तो लंब ये हो गई, तो यहां से लंब बटे आधार से पांच बटे बारह आ गया, और जब हमने कोण आर लिया तो इसके अनुसार लंब ये हो गई, तो लंब ये आधार बटे लंब से क्या हो गया पांच बटे बारह ये भी आ गई। हमें क्या निकालना है टेन पी माइनस का कॉट आर, तो यहां पे लिख लेते हैं टेन पी minus cot R, इसकी वैल्यू निकालनी है। टेन पी की वैल्यू कितनी आई है, पांच बटे बारह माइनस पांच बटे बारह, दोनों कट पिट के क्या हो गई, जीरो। तो आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा, जीरो। ये हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा कि इसमें जहां पर आंसर जो होगा वो क्या हो जाएगा सर, जीरो हो जाएगा। Tan P minus cot R equal to क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्लियर है सभी को यहां तक, कोई समस्या तो नहीं? ये सेकेंड टाइप का क्वेश्चन हो गया। यहां पर तो हमें डायरेक्टली निकालना था, यहां पर हमें थोड़ा सा चेंज था, ट्विस्ट था कि इसका डिफरेंस निकालो, और डिफरेंस के अलावा अलग अलग दोनों कोण थे, उसके अकॉर्डिंग हमें यहां पर निकालने थे। चले अगले टाइप के क्वेश्चन पर। कोई समस्या तो नहीं किसी को, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई बोरिंग तो नहीं हो रही भाई किसी को? चले आगे, फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो थर्ड क्वेश्चन अब देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन बढ़िया क्वेश्चन है, मजेदार क्वेश्चन है। कह रहा है यदि 15 कॉट ए बराबर 8 हो तो साइन ए और सेक ए का मान ज्ञात कीजिए। अब इस क्वेश्चन में हमें कोई भुजा नहीं दी है, मतलब डायरेक्टली कोई भुजा नहीं दी है, मतलब ना लंब डायरेक्ट ना दिया है, ना कर्ण दिया है, ना आधार दिया, मतलब किसी त्रिभुज की बात नहीं कर रहा है, डायरेक्ट हमें त्रिकोणमितीय अनुपात दिए। अरे त्रिकोणमितीय अनुपात दिए तो उससे भी तो हम त्रिभुजी की बात करते हैं। देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है कि 15 कॉट ए जो है वो बराबर है 8 के, तो क्या यहां से हम कॉट ए नहीं निकाल सकते कि सर कॉट ए बराबर जो हो जाएगा वो आठ बटे पंद्रह हो जाएगा। अगर कॉट ए आठ बटे पंद्रह है तो क्या सर हम लाल बटे कक्का वाला सूत्र नहीं जानते हैं? जानते हैं ना कि लाल बटे कक्का क्या होता है। तो यहां से हमें पता है ना कि कॉट जो होता है वो क्या होता है, कॉट जो होता है वो sir sine cos tan cot, आधार बटे लंब, उल्टा आधार बटे लंब। एक प्रकार से हमें क्या दे दिया गया, ये सर हमें आधार दे दिया गया और नीचे हमें ये लंब दे दिया गया। अगर हमें आधार और लंब पता है तो क्या हम कर्ण नहीं निकाल सकते हैं, पाइथागोरस प्रमेय नहीं लगा सकते हैं? क्योंकि दो भुजाएं इसने इनडायरेक्टली हमें दे दी, क्योंकि इसने त्रिकोणमितीय अनुपात देखकर हमें दो भुजाएं दी, इस बार डायरेक्टली भुजाएं नहीं दी, त्रिकोणमितीय अनुपात के माध्यम से दो भुजाएं दी। अब दो भुजाएं हमारे पास हैं तो हम कर्ण निकाल लेते हैं। फिर से हम पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। पाइथागोरस प्रमेय, यही तो बेस्ट ट्रिक है हमारे पास, पाइथागोरस प्रमेय से तो पाइथागोरस प्रमेय लगा लेते हैं। तो पाइथागोरस प्रमेय हमारे पास क्या कहती है सर, पाइथागोरस प्रमेय हमारे पास ये कहती है कि जो कर्ण का स्क्वायर होगा, जो कर्ण का वर्ग होगा, वो बराबर होगा लंब के वर्ग और प्लस के आधार के वर्ग के। ठीक, कर्ण का वर्ग हमारे पास निकालना है तो कर्ण निकाल लेंगे। लंब का वर्ग 15 का वर्ग है, आधार का वर्ग 8 का वर्ग है, तो कर्ण का वर्ग बराबर हो जाएगा हमारे पास 15 का वर्ग 225, 8 का वर्ग 64, तो कर्ण का वर्ग हमारे पास कितना आएगा भाई, कर्ण का वर्ग हो गया पाँच चार नौ छः दो आठ और दो दो आठ नौ, दो सौ नवासी। और दो सौ नवासी तुम्हें वर्ग पता ही है कि कर्ण बराबर अंडर रूट दो सौ नवासी, मतलब कि ये सत्रह का वर्ग होता है, ये तो आपको पता है। तो यहाँ से एक भुजा आ गई हमारे पास कौन सी, कर्ण वाली, और वो कितनी है, सत्रह के बराबर है। ठीक, अब अभी इकाई नहीं दी है तो सिंपल सेवन सत्रह लिख लो, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पर क्या आ गया सर, कर्ण हमारे पास निकल आया कि कर्ण हमारे पास क्या है, सत्रह के बराबर है। कर्ण सत्रह है, लंब हमारे पास पंद्रह है, आधार हमारे पास आठ है। क्या चाहिए यार आपको, साइन ए चाहिए, कोण ए ही तो दिया है, ए के ही रिस्पेक्ट में चल रहे हैं, सारे कोण सेम है, ये भी ए है, ये भी ए है, ये भी ए है, तो निकाल लो ना। साइन ए हमारे पास क्या हो जाएगा सर, साइन ए बराबर हो जाएगा लंब बटे कर्ण। ठीक, तो साइन ए बराबर यहां से क्या आ जाएगा सर, लंब हमारे पास क्या आया है, लंब हमारे पास आया है पंद्रह, पहले से ही दिया था, कर्ण हमने निकाल ही लिया है तो पंद्रह बटे सत्रह, ये आ गया साइन ए। सेम इसी प्रकार से क्या करोगे, सेक ए निकाल लोगे, तो सेक ए बराबर क्या होता है सर, सेक ए बराबर होता है, यहां से देख लेते हैं, सेक ए बराबर होता है कर्ण बटे आधार, कर्ण बटे आधार। अगर कर्ण बटे आधार होता है तो सर यहां से हम सेक ए लिख सकते हैं। कर्ण हमारे पास कितना है सत्रह, आधार हमारे पास कितना है सर, आधार हमने निकाला था आठ जो दिया गया था, तो ये आ गया सेक ए। बस क्वेश्चन सॉल्व हो गया, कुछ भी नहीं था क्वेश्चन में, बस हमें इस बार इनडायरेक्टली उसने कॉट ए का मान दिया था और कॉट ए के बारे में अच्छी तरीके से हम वाकिफ हैं कि कॉट ए हमारे पास क्या होता है, ये सर आधार बटे लंब होता है, तो आधार बटे लंब लगाकर हमने डायरेक्टली कर्ण निकाल लिया और कर्ण लगा के हमने क्या किया, बाकी फिर कुछ भी पूछ देता और कोई भी त्रिकोणमितीय अनुपात छह निकाल सकते हो, एक आपको दे दे बाकी छह आप निकाल सकते हो, कोई जरूरी नहीं क्वेश्चन जब आपसे बोर्ड में पूछेगा तो वो साइन ए और कॉस ए के लिखेगा, हो सकता है वो लिख दे टेन ए और कॉस ए के का मान ज्ञात करो, कुछ भी लिख सकता है, तो उसके लिए परेशान नहीं होना कि सर क्या दे दिया, मतलब ये कहा वो था। मेथड याद रखो, देखो हमें रटना नहीं है, हमें लोगों को सिंपल सा कॉन्सेप्ट सीखना है कि अगर ऐसा कुछ देना है तो पैटर्न हमारे पास ऐसा रहेगा और इस तरीके से हम इसको आंसर निकाल के दे देंगे तुरंत ही, चाहे यहाँ पे सेक पूछे चाहे यहाँ कॉसेक पूछे। चले आगे फिर अगले क्वेश्चन पर। ये हो गया अगले टाइप का थर्ड क्वेश्चन। चलते हैं चौथे क्वेश्चन पे। सारे मिक्स क्वेश्चन लाए हैं, सारे डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन है, कोई भी ऐसा नहीं लगेगा कि सारा कोई भी कॉन्सेप्ट छूट गया बेटा, ठीक। आपको ये लग ही नहीं सकता कि ऐसा कोई कॉन्सेप्ट है सर जो ये छूट गया, जो आपने नहीं बताया और चैप्टर हमारा फिनिश हो गया, ऐसा हो ही नहीं सकता। चौथा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन बढ़िया क्वेश्चन, क्या कह रहा है कि त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है, ठीक है, टेन ए बराबर वन बाई रूट थ्री है, तो निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। कोई दिक्कत की बात नहीं है, चलते हैं। कह रहा है एक त्रिभुज है हमारे पास ए बी सी, हमने एक छोटा सा समकोण त्रिभुज बना लिया यहां पर, इसका बी समकोण है, ए और सी हमने ये भुजाएं मान ली, आप सी ए कोई भी बदल सकते हो, उसकी कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक। ये हमने ए और सी मान ली। बी के सामने वाली भुजा कर्ण होती है, आपको पता ही है। आगे क्या कह रहा है उसकी बात हम कर लेते हैं। आगे कह रहा है कि टेन ए बराबर वन बाई हमारे पास रूट थ्री है, तो टेन ए बराबर अगर वन बाई रूट थ्री है, सीधी सी बात ये समझो, तो फिर से वही कॉन्सेप्ट तो हो गया पीछे वाला कि कॉट ए बराबर ये है और टेन ए बराबर ये है। कॉट ए बराबर ये था तो ये आधार बटे लंब था, अगर टेन ए बराबर ये है तो ये क्या है, ये सर लंब बटे आधार है, आपको पता है लाल बटे कक्का से कि सर ये लंब बटे आधार जो होता है वो टेन के बराबर होता है, मतलब कि हमें ये लंब बटे आधार ही तो दिया है इनडायरेक्टली। क्या दिया है, लंब बटे आधार। तो लंब बटे आधार दिया है, कोण कौन सा लिया है, ए, क्या लिखा है, टेन ए, ए की बात हो रही है, देखो यहाँ सी वाले कोण की भी बात हो रही है, तो ए वाला याद रखना कि पहले हम किसकी बात कर रहे हैं, ए की। तो ए अगर ये कोण दिया है तो लंब हमारे पास क्या कौन सी हो जाएगी, ये भुजा। कर्ण तो हमारे पास 90 डिग्री के सामने वाली भुजा है, कोण के सामने वाली भुजा लंब हो गई, ये हमारे पास आधार हो गया। अब बात कर लेते हैं क्या क्या हमें पता है। लंब पता है, लंब हमारे पास कहाँ है, ये लंब कितना दिया गया है, एक दिया गया है। आधार कितना दिया गया, ये रूट तीन दिया गया है। कर्ण मतलब कि हमें निकालना पड़ेगा, ये एक है, ये रूट तीन है, कर्ण हमें यहां पर निकालना पड़ेगा। निकाल लेते हैं यार, क्या दिक्कत है, पाइथागोरस प्रमेय तो है ही, पाइथागोरस भैया तो है ही हमारे पास। तो पाइथागोरस प्रमेय से लिखते हैं ना, पाइथागोरस प्रमेय से। अगर पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे तो वही तो प्रमेय होगी कि कर्ण का जो वर्ग होता है सर वो बराबर होता है लंब के वर्ग प्लस के आधार के वर्ग, इसी के तो बराबर होता है, कोई दिक्कत है। तो कर्ण का वर्ग हमें निकालना है, मतलब कि एक प्रकार से एसी का वर्ग हमें निकालना है। लंब का वर्ग हमें दिया गया है, लंब का वर्ग क्या हो जाएगा, वन का वर्ग, आधार का वर्ग क्या हो जाएगा, रूट तीन का वर्ग, ठीक। तो एसी का वर्ग बराबर क्या आ जाएगा सर, वन प्लस तीन मतलब कि आ जाएगा फोर। तो एसी बराबर कितना निकल आएगा सर, एसी बराबर यहां से निकल आएगा टू। तो ये आ गया हमारे पास क्या, कर्ण निकल कर आ गया, कर्ण हमारे पास निकल के आ गया। लंब है, आधार है, कर्ण है, आप कुछ भी पूछ लो हमसे, कुछ भी पूछ लो। तो पहले भी देखो ध्यान से, एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना, पहले पहला पार्ट कर रहे हैं, पहला पार्ट मान लो कर रहे हैं, पहले पार्ट में अभी तो कोई दिक्कत नहीं, पहला डालो दूसरा डालो, ध्यान से समझो पहले कि ए और सी दोनों है इसमें, ठीक, मतलब कोण ए भी है और कोण सी भी है। तो पहले कोण ए के सापेक्ष हम साइन ए और कॉस ए निकाल लेते हैं, क्योंकि साइन ए और साइन सी की वैल्यू अलग होगी, कॉस सी और कॉस ए की वैल्यू अलग होगी, क्योंकि कोण अलग हो गया। तो पहले ए वाले कोण के अकॉर्डिंग निकाल लेते हैं, क्योंकि ये जो मटेरियल आया है ना हमारे पास, ये जो हमने कोण लिया है अभी वो ए के अकॉर्डिंग लिया है। तो ए के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं सर, यहां से हम अगर साइन ए निकालना चाहें तो साइन ए हमारे पास कौन होगा सर, ए के सामने वाली भुजा लंब, मतलब बीसी इसके लिए लंब हो जाएगी, और कर्ण कौन सा होगा सर? कर्ण एसी हो जाएगा, तो कर्ण यहां पर एसी हो जाएगा। तो लंब बटे कर्ण हमने लगा लिया बीसी बटे एसी। बीसी हमारे पास एक है, एसी हमने यहां पर दो निकाली है, तो एक बटे दो आ जाएगा। क्या आ जाएगा? एक बटे दो। ऐसे ही हम यहां पर क्या करते हैं, कॉस ए निकाल लेते हैं, क्योंकि कॉस ए की भी जरूरत है, कॉस ए की जरूरत है। तो कॉस ए के लिए हमारे पास क्या होता है, आधार बटे कर्ण। तो आधार हमारे पास क्या है, रूट तीन, मतलब कि ए बी, और कर्ण हमारे पास ए सी, तो ए बी हमारे पास है रूट तीन और ए सी है हमारे पास दो। तो कॉस ए हमारे पास क्या आ गया, रूट तीन बटे दो। ये हमने निकाले साइन ए और कॉस ए, ये अभी निकाले, सिंपल सी बात समझना, ये और ये। अभी हमें साइन कॉस सी और साइन सी ना निकाल लेना इससे, क्योंकि कोण कम लेना पड़ेगा। सी यहां पर क्या लिखा है, सी, तो हमें कोण सी लेना पड़ेगा, तो लंब आधार आपस में बदल जाएंगे। तो यहां पर क्या करते हैं, एक दूसरा त्रिभुज बना लेते हैं, क्योंकि भुजाएं तो हमें पता ही है। ये बी हमारे पास समकोण तो बदलेगा नहीं, कर्ण हमारे पास वही रहेगा, सी इस बार हम न्यून कोण ले लेते हैं। तो सी के सामने वाली भुजा क्या हो जाएगी, ये लंब हो जाएगी, ये तो आधार रहेगी, ये कर्ण हो जाएगी, क्योंकि बी के सामने वाली भुजा कर्ण, सी के सामने वाली भुजा बची वाली भुजा लंब हो गई। ये भुजाएं हमने निकाल रखी थी, ये कितनी थी, रूट तीन, ये कितनी थी वन, ये कितनी थी टू। भुजा है ना बदल देना भाई, ये टू थी ऊपर वाली भाई, कर्ण तो टू थी, ये कर्ण थी टू, ये थी हमारे पास वन। अब लगा लेते हैं इसमें कॉस सी और साइन सी, यही तो चाहिए, इधर भी देखो मैं यही चाहिए, तो सिंपल आप निकाल लेते हैं साइन सी और कॉस सी। अब यहां से हम क्या करते हैं, पहले साइन सी निकालते हैं। साइन सी बराबर क्या हो जाएगा, लंब बटे कर्ण। तो लंब हमारे पास है ए बी और कर्ण है ए सी। तो लंब हमारे पास ए बी कहाँ है, ए बी हमारे पास हो गई ये रूट तीन, और कर्ण हमारे पास कितनी है दो। ऐसे ही हमारे पास कॉस सी क्या हो जाएगा, क्योंकि कोण हम सी ले रहे हैं तो कोण सी के अकॉर्डिंग हमारे पास क्या होता है सर, आधार बटे कर्ण होता है, तो आधार ये बी सी और कर्ण हमारे पास ए सी, तो एक बटे दो, ये हमारे पास क्या आ जाएगी, आधार बटे कर्ण से हमारे पास कॉस सी आ जाएगा। बात क्लियर हुई। यहां पर हमारे पास कोण ए लिया था तो इससे हमने साइन ए और कॉस ए निकाला। जब कोण सी लिया तो कोण सी लेने से ये सी बदल गया, देखो साइन सी हो गया, कॉस सी, देखो दोनों की वैल्यू अलग आई, साइन सी अलग आया, कॉस सी अलग आया, साइन ए अलग होगा, कॉस ए अलग होगा। अब ये सारी वैल्यू हमें पता है, देखो पहले वाले पार्ट की बात कर लेते हैं। पहले वाले पार्ट में हमें क्या करना है, किसकी वैल्यू निकालनी है, लिख लेते हैं। साइन ए, दूसरे पेन से करते हैं, sine A cos C plus cos A plus cos A sine C, इसी की वैल्यू तो निकालनी है, हाँ ठीक। अब सभी की वैल्यू रख लो। साइन ए की वैल्यू कितनी निकाली है, एक बटे दो, एक बटे दो गुणे कॉस सी की वैल्यू कितनी निकाली है, एक बटे दो प्लस कॉस ए की वैल्यू कितनी आई है, रूट तीन बटे दो, रूट तीन बटे दो। सबकी वैल्यू रख दो बस, और कुछ नहीं करना है। ये दोनों गुणा में है, बीच में प्लस है, ये दोनों गुणा में है। साइन सी की वैल्यू कितनी निकाली है, रूट तीन बटे दो ये कितना आ गया सर? एक बटे चार। ये कितना आ गया? तीन बटे चार। तो इक्वल टू हो गया चार बटे चार, क्योंकि हर समान है, ऊपर अंश जुड़ गए, तीन और एक चार, चार बटे चार इक्वल टू क्या हो गया? वन। मतलब कि पहले पार्ट का आंसर कितना आ गया? वन निकल कर आ गया। इसी प्रकार हम दूसरा पार्ट निकाल लेते हैं। दूसरे पार्ट में किसका आंसर चाहिए सर? दूसरे पार्ट में सर जो हमें आंसर चाहिए cos A sine cos C, cos A cos C, ठीक, minus sine A sine C, minus sine A sine C. रख लेते हैं सभी की वैल्यू। कॉस ए की वैल्यू क्या थी? रूट तीन बटे दो, रूट तीन बटे दो, यहाँ पर सी है ना। कॉस सी की वैल्यू हमारे पास क्या है? कॉस सी की वैल्यू हमारे पास एक बटे दो है, माइनस साइन सी, साइन ए की वैल्यू कितनी है? वन बाई टू, और साइन सी की वैल्यू हमारे पास कितनी है? रूट तीन बटे दो। तो ये कितना आ जाएगा सर? रूट तीन बटे चार और माइनस रूट तीन बटे चार, तो कट जाएगा, ये प्लस का ये माइनस का, कट के जीरो आ जाएगा, ये आंसर हो जाएगा। इसकी वैल्यू वन है, इसकी वैल्यू जीरो है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा ये, क्योंकि यहाँ पर हमें दो कोणों को मिक्स लेकर चलना था। देख रहे हो, एक ही क्वेश्चन में दो दो कोण दे रखे थे इसने, कि एक जगह ए दे रखा था, एक जगह सी दे रखा था, एक जगह यहाँ पर भी ए दे रखा था, एक जगह सी दे रखा था। अगर हमने एक ही त्रिभुज बना के सब लिख दिया ना कि सबको साइन ए साइन सी सब एक ही अनुसार, एक ही कोण के अनुसार लिख दिया ना, तो क्वेश्चन पूरा गलत हो जाएगा। तो बहुत दिमाग से शांति से क्वेश्चन करते टाइम एक बार ध्यान से पढ़ो, ध्यान से पूरा उसको पढ़ो, एक से दो बार पढ़ो, पूरा टाइम लो, दो मिनट पूरा लो कि आप क्वेश्चन दो बार पढ़ो और क्वेश्चन को पहले समझ लो कि क्या क्या लिखा है। जल्दबाजी बिल्कुल नहीं, हड़बड़ी वाला बिल्कुल काम नहीं करना है वहां पर कि एकदम हड़बड़ा गए हैं, क्योंकि नर्वसनेस होती है। आप पहली बार बोर्ड का एग्जाम देने जाएंगे तो हेजिटेशन होता है, नर्वसनेस होती है, लगता है सब कुछ, लेकिन आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है। आप बिल्कुल कीप एंड काम होकर आराम से बैठेंगे एग्जाम हॉल में और पहले क्वेश्चन जो आएगा तो पहले उसको ध्यान से पढ़ेंगे, पूरा क्वेश्चन बहुत अच्छे से पढ़ेंगे और जो क्वेश्चन पहले आते होंगे पहले वही करने हैं। ये नहीं सोचना है ये सिंपल है ये बाद में कर लेंगे, पहले हार्ड वाला कर लेते हैं, नहीं ऐसा गलती बिल्कुल नहीं। पहले जो आते हैं उनको पहले निपटा डालो, सारे कर डालो जितने भी आते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आप क्रम से कर रहे हैं, पहले आठवां कर रहे हैं, सातवां कर रहे हैं, या पांचवा नंबर पहले कर रहे हैं, पांचवें का दूसरा पहले कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। जो आपको आता है पहले सारे वो कर डालो, ठीक। और उसके बाद क्या होगा, फिर आप उन क्वेश्चंस पे जाओगे जिन पे थोड़ा सा डाउट लग रहा था कि इसमें थोड़ा कंफ्यूजन लग रहा था, फिर उन क्वेश्चन को अटेंड करना धीरे धीरे शुरू करो। लेकिन ऐसा कोई डाउट नहीं रहेगा, आपको सारे ही आते होंगे जब आप यहाँ से अच्छे से तैयारी करके जाओगे। तो बिल्कुल परेशान नहीं होना, बस मन से पढ़ते रहो, सारा यहाँ से कवर हो जाएगा, बिल्कुल परेशान होने की जरूरत ही नहीं है। बस ये चीज याद रखना यहाँ पे इस क्वेश्चन में कि यहाँ पर कोण ए है तो इसके अकॉर्डिंग लंब आधार ये थे, जब हमने सी लिया तो लंब आधार ये हो गए, उसके अकॉर्डिंग हमने साइन सी और कॉस सी निकाले, इसके अकॉर्डिंग हमने साइन ए और कॉस ए निकाले, ठीक है। चले आगे अगले क्वेश्चन पर। ये हो गए चार क्वेश्चन पहले एक्सरसाइज के। एक और कर लेते हैं, एक और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया गया है, उसकी और बात कर लेते हैं। ये एग्जाम्पल में क्वेश्चन दिया गया है, बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसा क्वेश्चन एक शायद एक्सरसाइज में भी है, एग्जाम्पल है ये शायद पहला या पांचवा, पांचवा नंबर शायद एग्जाम्पल ही है।
बढ़िया क्वेश्चन है, इसकी पहले बात कर लेते हैं कि क्या कह रहा है क्वेश्चन। क्वेश्चन में कह रहा है कि त्रिभुज OPQ में, एक त्रिभुज है हमारे पास OPQ, ठीक, OPQ त्रिभुज है, P हमारे पास समकोण है, P समकोण है, इसको O ले लेते हैं, इसको Q ले लेते हैं, ठीक, ये भुजा कर्ण हो जाएगी। कह रहा OP 7 है, OP, O, अरे दोनों क्यों लिख दी भाई, इसको हमने O माना है, इसको Q माना है। कह रहा है यहां पर OP हमारे पास 7 है, तो OP हमारे पास 7 है, कोई दिक्कत नहीं। OP हमारे पास क्या दी गई है कि OP हमारे पास 7 सेंटीमीटर है, ठीक है। एक रिलेशन दिया इसने, OQ माइनस का PQ इक्वल टू 1 सेंटीमीटर है, ठीक है। कह रहा है साइन Q और कॉस Q निकालो, मतलब इस कोण Q के अकॉर्डिंग हमें काम करना है। साइन Q और कॉस Q यहां पर लिखा हुआ है। अब इस क्वेश्चन में एक चीज देखो आप, इसने सिर्फ एक भुजा दी है और ये हमें पता है समकोण है, इसने दोनों भुजाएं नहीं, दो भुजाएं दी होती तो, तो तीसरी भुजा हम आसानी से निकाल लेते। अभी तक क्या होता था, दो भुजाएं में ज्ञात होती थी, लंब कर्ण ज्ञात है, आधार कर्ण ज्ञात है, आधार लंब ज्ञात है, लंब आधार कुछ भी ज्ञात है, दो भुजाएं कोई भी ज्ञात है तो हम एक तीसरी भुजा आराम से पाइथागोरस प्रमेय से निकाल लेते थे। इस बार इसने थोड़ा सा खेला कर दिया, खेला ये किया कि उसने सिर्फ एक भुजा दी। अगर इस कोण Q के अकॉर्डिंग देखें तो ये भुजा कौन सी है, ये लंब वाली उसने भुजा हमें दे दी है, ठीक। इस लंब के अकॉर्डिंग हमने जो हमें भुजा दी है वो कौन सी दी है, लंब वाली। लंब वाली भुजा उसने साथ दे दी, ना हमें कर्ण पता है ना आधार पता है, ठीक, लेकिन एक रिलेशन दिया है। तो एक काम करते हैं, इस PQ को हम मान लेते हैं, क्योंकि इसी रिलेशन से ही हम भुजा निकाल पाएंगे। जो रिलेशन मतलब संबंध एक दिया है दो भुजाओं में, OQ माइनस PQ, अगर OQ वाली भुजा से हम PQ निकाल माइनस कर देते हैं तो एक हमें मिल जाता है। एक रिलेशन यहां से कर लेते हैं, क्या करते हैं कि PQ को हम क्या करते हैं, इसको X मान लेते हैं। माना PQ, PQ हमारे पास क्या है, ये आधार है, मतलब आधार को हमने क्या किया, ये PQ हमारे पास क्या है सर, आधार है, PQ बराबर x है, ठीक। हमने PQ को क्या किया, x के बराबर मान लिया, इसको हमने x के बराबर मान लिया। अब लगाओ पाइथागोरस प्रमेय, परेशान ना हो, अभी पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे सब समझ में आ जाएगा। पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं, पाइथागोरस प्रमेय से चलते हैं। कर्ण का वर्ग बराबर होता है, कर्ण मतलब कि है यहां पर OQ, OQ का वर्ग बराबर होता है सर OP का वर्ग और PQ का वर्ग, OP का वर्ग प्लस PQ का वर्ग।
ठीक, OQ तो हम निकालेंगे यहां से, कर्ण तो हम निकालेंगे। OP हमारे पास क्या है, OP sir सात है, तो ये तो हो जाएगी सात का वर्ग। और PQ हमारे पास क्या है, PQ हमारे पास है x, तो ये हो जाएगी x का वर्ग। तो यहां से OQ का वर्ग इक्वल टू क्या आ गया, OQ का वर्ग इक्वल टू सर आ गया, ये हो जाएगी सात सत्ते उनचास और प्लस का एक्स स्क्वायर। ये यहां से हमारे पास क्या निकल के आ गया, OQ का वर्ग इक्वल टू हमारे पास आ गया उनचास माइनस का एक्स स्क्वायर। अब यहां से अगर देखो तो यहां से OQ बराबर हम निकाल सकते हैं, OQ बराबर क्या है, वन प्लस PQ, यही तो है। OQ बराबर क्या है, PQ को उस साइड ले जाओ तो वन प्लस PQ के बराबर है, PQ को उस साइड ले गए तो वन प्लस की PQ के बराबर है। तो और PQ अगर हम देखें तो PQ हमने क्या किया, x माना है, तो x लिख देते हैं PQ की जगह। तो ये भाई QQ क्यों कर देते हो, OQ है ना, OQ, OQ बराबर हमने वन प्लस PQ लिख लिया यहां से, ठीक, क्योंकि OQ बराबर हो गया PQ उस साइड चला गया। अब हमें पता है कि PQ हमने x माना है तो वन प्लस एक्स हो जाएगा ये, ठीक, OQ बराबर क्या हो जाएगा, वन प्लस एक्स, यहां रख दो ना वन प्लस एक्स। अगर OQ हम वन प्लस एक्स यहां पर रख देंगे तो उससे हमारे पास क्या होगा, देखो अभी समझ में आ जाएगा, ये हो गया उनचास और प्लस का एक्स स्क्वायर। ध्यान से देखना आप, आगे कर रहे हैं यहाँ पे, इसका होल स्क्वायर खोलो, A square plus B square से A square plus B square plus का two A B equal to उनचास plus X square. X square से एक्स स्क्वायर हमने काट लिया, इधर भी प्लस का इधर भी प्लस का, तो ये वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, तो टू एक्स बराबर हो गया उनचास और ये वन स्क्वायर उधर गया तो माइनस वन हो गया, टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा अड़तालीस और एक्स बराबर कितना आ जाएगा सर दो दूना चार और दो चौकू आठ, चौबीस निकल कर आ जाएगा। यक्स की माप हमने यहां से आसानी से निकाल ली। बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। देख रहे हो क्वेश्चन में क्या हुआ, यहां पर सिर्फ उसने एक भुजा दी, हमें क्या दिया, PQ दिया। ध्यान समझिएगा, मैं रिपीट कर रहा हूं, उसने हमें OQ दिया, ए OP दिया कि OP एक भुजा आप लंब मान लो ये है, अगर कोण Q के अकॉर्डिंग तो सात सेंटीमीटर की ये भुजा है हमारे पास। PQ हमें नहीं दी, हमने उसको x माना, कर्ण हमें नहीं पता था। हमने क्या किया, इसको आधार को x लेके चले, ठीक, आधार को x लेके इस वजह से चले क्योंकि यहां पर हमें जो रिलेशन दिया था वो OQ माइनस PQ के साथ दिया था और PQ को हमने x मान लिया, माना PQ बराबर x, तो पाइथागोरस प्रमेय लगा के कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, लंब सात का स्क्वायर, आधार x माना तो उसका स्क्वायर हो गया, OQ आ गया। यहां से OQ हमें बस निकालना था क्योंकि कर्ण का भी तो कुछ x के पदों में निकाल लो तभी तो इधर वाले x के साथ समझ पाओगे। तो x को हमने पदे में कैसे निकाला, OQ बराबर OP को उस साइड भेजा, इसको PQ को, PQ की वैल्यू हमें पता थी x है, तो वन प्लस एक्स निकला और यहां पर रख दिया one plus x. One plus x का वर्ग क्या हो जाएगा, यहां से वन प्लस का एक्स वर्ग हो गया उनचास और ये हो गया एक्स स्क्वायर, इसका होल स्क्वायर हमने यहां पर खोल दिया, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट कर लिया, तो टू एक्स बराबर उनचास माइनस एक, टू एक्स बराबर अड़तालीस, एक्स बराबर आ गया चौबीस। तो यहां से एक्स भुजा की माप निकल आई कि क्या है ये चौबीस के बराबर है, ये सात के बराबर। अब कर्ण नहीं निकाल लोगे क्या, अब ये भुजा निकाल ली कि यक्स जो है ये 24 है और ये 7 है, तो कर्ण नहीं निकाल लोगे क्या, क्योंकि हमें साइन क्यू के लिए कर्ण भी तो चाहिए होगा, लंब बटे कर्ण होता है, तो कर्ण निकाल लेते हैं। इधर जगह नहीं है, ओहो जगह की तो समस्या हो गई। चलो इसको शॉर्ट में इधर लिख लेते हैं, ये तो पता ही है हमें, इसको छोटा सा फिगर कर देते हैं, यहाँ पे ही निकाल देते हैं साइड में, फिगर छोटा कर दे रहे हैं भाई, है। ये हमने ले लिया, ये हमारे पास P है, ये O है और ये Q है, ठीक। ये हमें पता था 7 है, ये हमने निकाल ली कितनी, x मानी थी, x ही लिखा रहने दो, और ये हमारे पास कर्ण वाली भुजा है, कोई दिक्कत नहीं। X बराबर हमें पता है कितना आ गया है, ये x बराबर जो निकला है वो 24 के बराबर आ गया है, ठीक। अब चलते हैं यहाँ से कर्ण का वर्ग बराबर निकाल लेते हैं, पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं, पाइथागोरस, पाइथागोरस प्रमेय से चलते हैं। पाइथागोरस प्रमेय से क्या होगा सर, कर्ण का वर्ग जो हो जाएगा, OQ का जो वर्ग हो जाएगा वो बराबर हो जाएगा PQ के वर्ग और प्लस OP के वर्ग के, OP के वर्ग के, ठीक। चलो अब यहां से OQ तो हमें निकालना ही था, तो OQ का वर्ग हो गया, PQ हमारे पास कितना है, PQ 24 का वर्ग हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, 7 का वर्ग हो जाएगा। तो यहां से OQ का वर्ग बराबर आ गया 576 प्लस उनचास मतलब कि 625। OQ वाली भुजा कितनी आ गई, 25 के बराबर। 625 का वर्ग क्या होगा, 25, ये तो पीछे ही निकाला था अभी, तो ये हमारे पास कितनी आ गई, 25, मतलब ये आ गया 25। अब कुछ भी आपसे पूछ रहा हो, क्या पूछ रहा है, साइन क्यू और कॉस क्यू निकाल दो, यहां पर इधर ही लिख देते हैं, साइन क्यू यहां से हो जाएगा लंब बटे कर्ण, तो लंब हमारे पास क्या है, ये ओपी, मतलब कि यहां पर हमें पता है कि ये आधार है कोण क्यू के सापेक्ष, ये हमारे पास क्या थी, लंब थी, ये क्या है, आधार है, तो लंब हमारे पास क्या है, सात, सात बटे पच्चीस आ जाएगा हमारे पास साइन क्यू। और क्या निकालना है, कॉस क्यू, तो कॉस क्यू आ जाएगा कितना सर, कॉस क्यू आ जाएगा आधार बटे कर्ण, आधार क्या है 24 और कर्ण हमारे पास है 25, तो 24 बटे पच्चीस, ये हमारे पास आंसर आ जाएंगे दोनों, साइन क्यू और कॉस क्यू। अब क्वेश्चन में आपसे ये भी पूछ सकता है कि यहाँ पर आप ऐसा करो टेन क्यू बताओ या कॉसेक क्यू बताओ, सेक क्यू बताओ, तो कोई दिक्कत नहीं। अब अगर इसी में अगर वो पूछ दे कि साइन पी, साइन ओ बताओ या कॉस ओ बताओ, तो क्या करोगे, ये तीनों भुजाएं निकाल ली थी, अब कोण क्यू ना लेके हमें क्या लेना पड़ेगा, कोण ओ। अगर यहाँ पे उसने साइन ओ लिख दिया या कॉस ओ लिख दिया तो कोण कौन सा लोगे, ये वाला। इस कोण के अकॉर्डिंग ये लंब हो जाएगा, ये आधार, बस लंब आधार आपस में बदल जाएंगे, उसके अकॉर्डिंग हम त्रिकोणमितीय अनुपात लिख देंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, काफी बार पूछा गया क्वेश्चन है और ये तीन, तीन से चार नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है, क्योंकि त्रिकोणमिति चैप्टर से पता है 12 से 15 नंबर का क्वेश्चन आने हैं, टोटल 12-15 नंबर के क्वेश्चन आएंगे त्रिकोणमिति चैप्टर से, तो ये याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत अच्छे से इसको समझना है।
अभी तक यहां तक किसी को कोई समस्या तो नहीं, कोई डाउट तो नहीं कि सर कुछ भी चल रहा है, पता ही नहीं चल रहा है कि क्या चल रहा है, ऐसा कोई फील तो नहीं कर रहा है? चले आगे फिर यहां तक क्लियर। तो ये हो गया पहली एक्सरसाइज अपनी फिनिश, पहले वाली एक्सरसाइज का काम हम लोगों का हो गया फिनिश। चलते हैं अगले पार्ट पर। अगला पार्ट है हमारे पास त्रिकोणमिति अनुपातों की सारणी के बारे में। अब इस सारणी की बात कर लेते हैं कि त्रिकोणमिति अनुपात की सारणी में मतलब हमें कैसे यहाँ पर बात करनी है। सारणी सबको आती होगी, बहुत लोगों को आती होगी कि त्रिकोणमिति अनुपात की सारणी मतलब साइन थर्टी कॉस थर्टीन की वैल्यू क्या होती है। एक छोटी सी ट्रिक बता देते हैं, जिसको आती है अच्छी बात है, नहीं आती है तो इससे याद हो जाएगा कि क्या हो रहा है। चले आगे, चलते हैं। अब जैसे क्या करना है, अब इनकी वैल्यू हमें भरनी है। इस टेबल को फिल करने की एक छोटी सी ट्रिक है, वही करते हैं। क्या करना है, सबसे पहले यहाँ जीरो डिग्री से स्टार्ट करो साइन से। साइन अगर हमने निकाल लिया बाकी अपने आप आ जाएंगे। साइन के लिए क्या करते हैं, यहाँ पर root zero, root one, root two, root three और रूट फोर। ठीक, root zero, root one, root three, root root two, root three, root four लिख लो बस, और सब पे दो से भाग कर दो, यहां भी, यहां भी, यहां भी, यहां भी, बस साइन की टेबल कंप्लीट हो गई। कैसे sir, root zero upon two, root zero upon two क्या हो जाएगा सर, रूट जीरो की वैल्यू क्या होती है सर, रूट जीरो की वैल्यू तो हो जाएगी जीरो अपॉन टू, तो जीरो बटे टू क्या हो जाएगा जीरो, तो ये क्या हो जाएगा, ये सिंपल हो जाएगा, अंश में जीरो है तो सर ये वैल्यू हो जाएगी जीरो, कोई दिक्कत नहीं। अब यहां पर आओ, root one upon two, root one की वैल्यू क्या होती है वन, तो वन अपॉन टू सिंपल, ये रूट वन की वैल्यू वन अपॉन में टू, तो वन अपॉन क्या हो जाएगी टू, तो ये सिंपल हो जाएगी one upon two. Root two upon two को देख लो, देखो रूट टू अपॉन टू लिखा है अगर, इसका मतलब क्या है रूट टू अपॉन टू, तो रूट टू अपॉन टू को हम क्या लिख सकते हैं, रूट टू गुणे रूट टू, तो रूट टू से रूट टू एक कट जाएगा, एक रूट टू हमारे पास बच जाएगा, तो वन अपॉन रूट टू हमारे पास निकल आएगा आंसर। तो यहां से क्या निकल आएगा, रूट टू अपॉन टू हमारे पास हो जाएगा one upon one upon root two. ठीक, रूट थ्री अपान टू कोई दिक्कत नहीं, यही वैल्यू रहती है। रूट फोर अपान टू क्या हो जाएगा सर, रूट फोर की वैल्यू क्या होती है सर, रूट फोर की वैल्यू होती है टू अपॉन टू, तो टू से टू कट के क्या हो जाएगा वन निकल आएगी, तो सीधा यहां पर वैल्यू क्या हो जाएगी वन, बस सॉल्व हो गया, साइन की टेबल बन गई, ये वन निकल आया। ऊपर क्या दिया था root zero, root one, root two, root three, root four, बस टू से डिवाइड कर दो, ये वैल्यू हमारे पास आराम से निकल आएगी। अब साइन की निकल आई है, बस इसी को यहां से उठाओ और ऐसे लिख दो। इसके बाद इसको क्या करना है, उधर से उठा के ऐसे रख देना है, वन, फिर root three upon two, one upon root two, फिर वन बाई टू और जीरो, कोई दिक्कत नहीं। साइन आ गया, कॉस आ गया, कोई दिक्कत नहीं। ये साइन आई, इसको इस तरफ से लिख दिया, कॉस आ गया। टेन के लिए क्या करोगे, टेन के लिए एक छोटा सा सूत्र याद रखो, अभी आगे बात भी करेंगे उसकी, कि टेन थीटा बराबर होता है sine theta upon cos theta. Sine theta upon cos theta क्या होता है, टेन थीटा होता है। बस उसी सूत्र से ये हमारे पास क्या होगा, टेन वाले मान निकल आएंगे। Sine theta upon cos theta, तो जीरो बटे वन क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि अंश में जीरो है, तो जीरो बटे one zero, one upon two upon root three upon two, यहां बीच में अपॉन फिर रूट थ्री अपॉन टू, तो रूट थ्री अपॉन टू से क्या होगा, ये टू से ये टू कट जाएगा, केवल क्या बचेगा, वन बाई रूट थ्री, ठीक, one upon two root three upon two, तो ये टू से ये टू हमारे पास क्या होगा, कट जाएगा, वन बाई रूट थ्री बच जाएगा। One upon root two, one upon root two cut के वन हो जाएगा। Root three upon two, one upon two, two से टू कट गया, केवल रूट थ्री बचेगा। अब यहां आ जाओ, एक बटे जीरो, जीरो हर में आ गया, एक बटे जीरो का मतलब क्या है, जीरो हर में आ गया, नीचे हर में आने का मतलब क्या होता है, अनंत होता है, अपरिभाषित होता है, इसलिए अनंत लिख देंगे। अब टेन आ गया है तो कॉट के लिए फिर वही काम करोगे जैसा साइन के लिए कॉस के लिए कराया था, कि इधर से लिख दो इसको, इस तरफ से ऐसे उठाओ और ऐसे रगड़ दो, infinite root three one, one by root three और जीरो, ये हमारे पास निकल आया। अब आगे आ जाओ, टेन आ गया, कॉट आ गया, सेक पर आ जाओ, तो सेक के लिए भी बस एक सूत्र और जरूरत है, लास्ट है ये समझो, क्योंकि इसको तो फिर से वैसे ही लिख लेंगे। तो सेक के लिए क्या जरूरत है, सेक के लिए एक सूत्र और जरूरत है कि सेक थीटा होता है one upon cos theta. Cos theta के जो उल्टे मान है वो सेक थीटा होता है, उसका व्युत्क्रम कर दो तो क्या मिल जाएगा, सेक थीटा मिल जाएगा। तो लिख लेते हैं सेक थीटा। सेक थीटा क्या हो जाएगा, वन अपॉन कॉस थीटा, ये है cos, one upon one, one हो जाएगा, one upon root three upon two, समझ रहे हो क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये देखो ध्यान से, one upon root three upon two, तो ये इधर चला जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा, तो टू बाई रूट थ्री हो जाएगा। तो यहां से क्या आ जाएगा, two by root three, one upon root two, तो ये क्या हो जाएगा, रूट टू अपॉन वन, तो रूट टू हो जाएगा। वन अपॉन टू, तो ये क्या हो जाएगा, टू अपॉन वन, तो टू हो जाएगा। जीरो, तो जीरो अपॉन वन, सिंपल यही हो जाएगा, जीरो लिखा है ना, तो जीरो अपॉन वन क्या हो जाएगा, यहां से हमारे पास जीरो है, देखो पहले हमारे पास क्या है, कॉस थीटा बराबर क्या है, जीरो, यहां लिख लेते हैं, कॉस थीटा बराबर क्या है, अरे यहीं लिख दो, कॉस थीटा बराबर क्या है, जीरो, तो वन अपॉन जीरो हो जाएगा, तो अपरिभाषित हो जाएगा ना, वन अपॉन जीरो, तो वन अपॉन जीरो क्या हो जाएगा, अपरिभाषित, तो सीधे लिख दो अपरिभाषित, इनफाइनाइट, ठीक। अब इसको इस साइड लिख दो, infinite two root two, two by root three और वन, सारी सारणी बन गई पूरी। बस इन्हीं दो सूत्रों का उपयोग है और कुछ नहीं करना है, इन्हीं सूत्र के माध्यम से पूरा हमारे पास सारणी बन जाएगी। बस साइन की याद रखो, ऐसे आप आराम से पूरी सारणी बना सकते हो। और इसको रट लेना है भाई, इसको तो याद ही रखना है क्योंकि बहुत बार यूज आएगी, बहुत जगह यूज आएगी, तो इस सारणी को आप ऐसे याद रख सकते हो। 90 डिग्री तक के मान याद रखने, आगे की कोई जरूरत नहीं, सिर्फ 90 तक के याद रखने, आराम से याद हो जाएंगे। एक बार ऐसे दो बार सारणी बनाओगे पूरी सारणी रट जाएगी। क्लियर? छोटी सी ट्रिक थी इसलिए बता दिया कि कैसे सारणी बनाई जाती है। अब चलते हैं आगे। अब इन्हीं त्रिकोणमितीय अनुपात की सारणी पर आधारित हमारे पास 8.2 दी गई है।
क्वेश्चन जो दिए गए बढ़िया क्वेश्चन। मैंने सबसे पहला जो क्वेश्चन लिया है सबसे टफ वाला लिया है, क्योंकि ये क्वेश्चन अगर कर लिया तो बाकी के सारे छोटे छोटे क्वेश्चन हैं जो मैंने और इससे और भी पार्ट थे, ये शायद पांचवा पार्ट था उसमें, बाकी दूसरा तीसरे जो पार्ट थे वो सिंपल सिंपल थे। ये अगर कर लिया तो वो अपने आप हो जाएंगे। करते हैं इसी को पहले स्टार्ट। छठा नंबर क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं। Five cos square sixty degree, सभी के मान रखने हैं, कुछ नहीं करना है। फाइव कॉस स्क्वायर सिक्सटी डिग्री, तो फाइव कॉस स्क्वायर जहां पे स्क्वायर लगा होता है इसका मतलब समझते हैं ना कि ये क्या लिखा है, कॉस सिक्सटी डिग्री का होल स्क्वायर। यहां पे स्क्वायर मतलब है इसका होल स्क्वायर, इस कॉस का पूरा होल स्क्वायर। फाइव के साथ ना लगा लेना, प्लस का फोर। सेक स्क्वायर थर्टी डिग्री मतलब कि सेक थर्टी डिग्री का whole square minus tan forty five degree का होल स्क्वायर। बटे में क्या हो जाएगा सर, बटे में हमारे पास आ जाएगा यहां पर sine square thirty degree, sine square thirty degree हो जाएगा साइन थर्टी का होल स्क्वायर कॉस थर्टी का होल स्क्वायर। बस इसका मतलब ये बता दिया, यहां पे स्क्वायर लगेगा मतलब है कि पूरे के ऊपर स्क्वायर है। बस अब क्वेश्चन में सभी की वैल्यू रखो, क्या है कॉस सिक्सटी डिग्री, कॉस सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है सर वन बाई टू, बस गुणे वन बाई टू का square plus four. Sec thirty degree, sec thirty degree two by root three, तो टू बाई रूट थ्री का स्क्वायर। टेन पैंतालीस डिग्री, सर टेन पैंतालीस की वैल्यू होती है वन, तो वन का स्क्वायर। आ जाओ नीचे, नीचे हमारे पास क्या है, नीचे आओ, sine square thirty degree, sine thirty की वैल्यू वन बाई टू, तो वन बाई टू का square. Cos thirty, cos thirty की वैल्यू क्या है रूट तीन बटे दो, तो रूट तीन बटे दो का स्क्वायर। बस सॉल्व कर लेते हैं इसको, क्या बनना है, ऊपर हो गया दो दूना चार, तो पांच बटे चार, ठीक, इसका वर्क कर दिया, दो दूना चार, पांच का गुणा कर लिया। ये क्या हो जाएगा दो बटे तीन, चार का इसमें गुणा हो जाएगा तो कितना हो जाएगा चार, ए, दो दूना चार हो जाएगा, तो चार चौको सोलह, तो सोलह बटे तीन का रूट तीन का स्क्वायर क्या हो जाएगा तीन, तो सोलह बटे तीन आ जाएगा। ये कितना हो जाएगा माइनस का एक, ये तो एक ही रहेगा, बटे में आ जाओ, एक बटे दो का स्क्वायर एक बटे चार हो जाएगा, दो का स्क्वायर चार होता है, रूट तीन का स्क्वायर तीन हो जाएगा, दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, तो ये तीन बटे क्या आ जाएगा चार आ जाएगा। बस सभी की वैल्यू रख के एकदम छोटा सा बचा, एलसीएम ले लेते हैं ऊपर, इसके नीचे वन मान के एलसीएम ले लो, ये तो नीचे बड़ा वाला बटे हो गया। ऊपर क्या बचा, ऊपर हमने चार तिया बारह एलसीएम ले लिया, तो चार तिया बारह और पांच तिया पंद्रह, तीन चौको बारह और सोलह चौको चौसठ, एक बारह माइनस का बारह, ठीक, ये आ जाओ, ये तो समान है तो चार बटे चार हो जाएगा, ये तो कट भी जाएगा चार बटे चार। ऊपर क्या बचा, ऊपर हमारे पास बचा पंद्रह से बारह गए तो क्या बचा तीन, तो चौसठ और तीन सड़सठ, तो सड़सठ बटे बारह इज द राइट आंसर.
बस कुछ नहीं करना है, एकदम क्वेश्चन सिंपल है, बस ये सारणी का उपयोग करना है, सभी के मान रख देना। ये तो सिंपल यार, नाइन्थ से कैलकुलेशन करते आ रहे हो, जोड़ घटाना गुणा भाग, एलसीएम लेना, बटा सॉल्व करना, ये तो सब खूब आता है। तो बस उसी का उपयोग करके आराम से क्वेश्चन को ऐसे ही हल कर देना है, कुछ नहीं करना है। बस इसका यहाँ पर वैल्यू रखी, इस वैल्यू के अकॉर्डिंग हमने इसको पूरा सॉल्व कर लिया, क्या आ गया, सड़सठ बटे बारह निकल आया। ठीक है, क्लियर है यहां तक क्वेश्चन? किसी को डाउट तो नहीं? यही सबसे बड़ा क्वेश्चन था, इसी पर आधारित बस सॉल्व हो जाएगा। इस प्रकार के अब जो भी क्वेश्चन होंगे सब आराम से ऐसे ही मान रख के करने हैं, कुछ नहीं सोचना है, जो भी वैल्यू रखी है सारी वैल्यू याद है, आराम से कर सकते हैं। ठीक है, देख लो एक बार, पांच सेकंड ब्रेक है भाई, लंबा लेक्चर चलने वाला है भाई, कोई बोर तो नहीं हो रहा है? बोर नहीं होना भाई, बैठने की भी परीक्षा है, देखते हैं कौन बैठता है आखिरी तक। मैसेज जरूर भाई डालना कि मैं बैठा था सर आखिरी तक, स्टार्टिंग से आखिरी तक बैठा रहा था। ठीक है, और बैठने से ज्यादा समझ में भी आना चाहिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, छठे के बाद आप चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। सातवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, बढ़िया क्वेश्चन है लेकिन सिंपल है एकदम। क्वेश्चन जरूर बड़ा सा लिखा दिख रहा है लेकिन एकदम सिंपल है। कह रहा है यदि टेन ए प्लस बी बराबर रूट तीन है, टेन ए माइनस बी बराबर वन बाई रूट थ्री है, ए प्लस बी जो है वो जीरो से नब्बे डिग्री के बीच है, ए बड़ा है बी से, तो ए बी का मान ज्ञात करो। इसके चक्कर में ना परेशान होना कि सर ये सब क्या लिखा है, कुछ नहीं है, इसका कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे इस क्वेश्चन में ऐसा कोई बेसिक यूज नहीं, सिर्फ इतना सा लिखा है कि इन ए और बी जो दो कोण है इनका जो योग आएगा वो जीरो से नब्बे के बीच आएगा, वो तो अभी देख लेंगे आएगा। ए का मान हमेशा बी से बड़ा होगा, कुछ नहीं उसका, लेकिन यूज क्वेश्चन में हमें नहीं करना है बस, लेकिन आपको बताने के लिए एक इंफॉर्मेशन दी गई, परेशान ना होना उसको देख के। हमें जो दिया गया वो इसी से काम हो जाएगा। आगे क्या लिखा है सर, ये लिखा है टेन ए प्लस बी बराबर रूट तीन लिखा है। अब यहीं से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा पहली लाइन से। कह रहा है टेन ए प्लस बी बराबर रूट तीन, टेन ए प्लस बी में जो वैल्यू है वो रूट तीन है। अब एक चीज ये बताओ, रूट तीन टेन में किसकी वैल्यू होती है? A plus tan A plus B है बराबर रूट तीन, कोई दिक्कत नहीं। रूट तीन जो होती है वो टेन में किसकी वैल्यू होती है सर? टेन में अगर हम रूट तीन वैल्यू देखें तो वो साठ डिग्री की होती है, कि साठ डिग्री की जो वैल्यू होती है वो रूट तीन होती है। तो बस एक छोटी सी चीज यहां पर करनी है कि इस रूट तीन की जगह हमें क्या रख देना है, टेन साठ डिग्री। ये बात सर हमें पता है कि इस रूट तीन की जो वैल्यू होती है वो साठ डिग्री की होती है। टेन साठ का मान रूट थ्री होता है, रूट थ्री टेन साठ होता है, ये आपस में बराबर है। तो बस इसकी जगह ये लिख देना है। ये लिखते क्या होगा, इस टेन से इस टेन को हटा दिया जाएगा, हट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। इधर भी टेन है, इधर भी टेन है, वो हट जाता है, कोई दिक्कत नहीं। तो हट जाता है तो क्या आ जाएगा, ए प्लस बी बराबर हो जाएगा साठ डिग्री। एक यहां से हम क्या करेंगे, एक छोटी सी समीकरण निकाल लेंगे यहां से, ए प्लस बी बराबर क्या आ जाएगा, साठ डिग्री। सेम ऐसे हम क्या करेंगे इस वाले इक्वेशन के साथ कि टेन जो ए माइनस बी है ना, वो बराबर है सर वन बाई रूट तीन के। अब वन बाई रूट तीन सर किसकी वैल्यू होती है, तो टेन ए माइनस बी बराबर क्या हो जाएगा sir, one by root three भी देखना पड़ेगा। तो one by root three sir तीस डिग्री में टेन की वैल्यू होती है, मतलब यहां पर इसकी जगह हमें क्या रखना पड़ेगा, टेन तीस डिग्री रखना पड़ेगा। बस क्वेश्चन अपना सॉल्व हो जाएगा। ए माइनस बी बराबर क्या आ जाएगा, तीस डिग्री। इससे ही हम दूसरी समीकरण बना लेंगे एक और दो। अब आपको ए और बी में दो समीकरण दिख गई, ए और बी दो ही अननोन है, दोनों के मान ज्ञात करने हैं। यहाँ पर दोनों समीकरण को जिस भी विधि से पता है उससे हल कर लो, कोई दिक्कत नहीं। विलोपन विधि लगा लेते हैं, दोनों को जोड़ देंगे तो बी आराम से कैंसिल हो जाएगा, यहाँ प्लस का या माइनस का है। तो बस यहाँ पर लिख लेते हैं समीकरण एक व दो से क्या हो जाएगा, समीकरण एक व दो से ए प्लस बी बराबर साठ डिग्री, ए माइनस बी बराबर तीस डिग्री। जोड़ लेते हैं दोनों को, बी से बी कट जाएगा, टू ए बराबर नब्बे डिग्री, ए बराबर पैंतालीस डिग्री। तो यहां से ए की हमारे पास वैल्यू आ गई कि ए जो है वो 45 डिग्री का कोण है, और यहां से बी का जो वैल्यू आएगा वो क्या आ जाएगा सर, बी यहां से कोई भी समीकरण में रख लो, यहां पे रख लेते हैं, तो बी बराबर हो जाएगा 60 डिग्री माइनस पैंतालीस डिग्री, और 60 माइनस पैंतालीस कितना हो जाएगा, पैंतालीस पाँच पचास और पचास और दस साठ, मतलब पंद्रह डिग्री, तो पंद्रह डिग्री आ जाएगा। दिख रहा है, यही तो बात आई है। बी कोण कितना आ गया सर, बी कोण आ गया पंद्रह डिग्री का, यही दोनों मान निकालने थे, आंसर आ गया। दिख रहा है ना कि ए की वैल्यू बी से बड़ी है, ए की वैल्यू बी से बड़ी है, ए प्लस बी जो है वो नब्बे से छोटा भी है। देख लो पंद्रह और पैंतालीस जोड़ लो तो हमारे पास साठ के बराबर है, सिंपल दिख भी रहा है। तो ए प्लस बी भी हमारे पास नब्बे से छोटा है और जीरो से बड़ा है, वो तो आ ही गया, वो तो हम निकाल ही लेंगे बाद में। बस क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका ये इंपॉर्टेंट था कि जो ये लिखा था ना, इसके बराबर में जो रूट तीन था ना, इसको मैं ये पहचानना था कि रूट तीन टेन में किसकी वैल्यू थी, क्योंकि इधर भी टेन था इसीलिए टेन देखा, तो टेन हमारे पास साठ डिग्री के बराबर है। अब यहां पर ए प्लस बी में इक्वेशन बन गई, one by root three tan thirty के बराबर थी, तो यहां से दूसरी समीकरण बन गई। दोनों समीकरणों को हल करके हमने ए और बी के मान निकाल लिए। बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्लियर, सिंपल है, बस आराम से। एक पेज से ऊपर क्वेश्चन कोई नहीं गया, एक ही क्वेश्चन गया था पिछला वाला, बाकी सारे एक ही पेज में सॉल्व हो रहे हैं क्वेश्चन। चले अगले क्वेश्चन पर। ये हो गया सातवां क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन था। आठवें क्वेश्चन पे चलते हैं अब, बढ़िया क्वेश्चन ये भी है। आठवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, त्रिभुज एबीसी में जिसका कोण बी समकोण है, कह रहा है कोण बी जो ये है ना, ये समकोण है, ठीक है, समकोण है, कोई दिक्कत नहीं। ये कोण बी जो है ये समकोण है, ठीक, समकोण है तो कोई दिक्कत ही बात नहीं, मतलब ये वाली भुजा हमारे पास हमें पता हो गई कि कर्ण है, इतनी बात हमें इससे पता चलती है। ए बी बराबर पांच है, ए बी बराबर पांच है, और कह रहा है ए सी बी, ए सी बी तीस डिग्री है, ठीक है, दिया है। भुजाओं बी सी और ए सी की लंबाई ज्ञात करो, बी सी और ए सी की लंबाई ज्ञात करो। क्या बढ़िया क्वेश्चन है। अब ती बात समझो इसने क्या किया, इस बार भी इसने एक ही भुजा में दी ए बी, ये दोनों भुजाएं पूछ रहा है, कर्ण वाली भुजा भी पूछ रहा है, ये वाली भुजा भी पूछ रहा है, ये, ये तो हमें दी है, ए बी हमें दी है, बी सी और ए सी का मान पूछ रहा है, दो भुजाएं पूछ रहा है और एक भुजा उसने दी है। पाइथागोरस प्रमेय नहीं लग सकती क्योंकि एक भुजा जब दी होती तो हम पाइथागोरस प्रमेय नहीं लगा सकते ना, क्योंकि दो तो हमें पता होनी चाहिए तब तो तीसरी निकाल पाएंगे। जैसे पीछे तो हमने एक्स मान लिया था, फिर हमने निकाल लिया था। अब यहां पर लेकिन उसने एक अच्छी चीज दे दी, यहां एक्स नहीं मानना पड़ेगा। उसने एक अच्छी चीज क्या दे दी, एक कोण और दे दिया हमें। और जो हम लिखते हैं साइन थीटा कॉस थीटा, वो दो भुजाओं का अनुपात होता है, मतलब वहां से हमें एक भुजा मिल जाएगी और साइन थीटा में एक थीटा मिल जाएगा तो दूसरी भुजा हम निकाल लेंगे आराम से। तो थीटा लेकर हम क्या कर सकते हैं, आराम से हम निकाल सकते हैं अगली भुजा को, अगर हमें एक पता है। तो यहां पर किसकी बात कर रही है, ए सी बी में हमें क्या निकालना है, बी सी और ए सी भुजा निकालनी है, ठीक, इस कोण के सापेक्ष, कोण सी के सापेक्ष। तो कोण सी के सापेक्ष ये भुजा कौन सी है, ये तो लंब है, क्योंकि थीटा के सामने वाली भुजा कौन होती है, लंब। ये हमारे पास क्या है, आधार है। अब एक चीज बताओ, छोटी सी चीज बताओ, अगर हमें लंब पता है और थीटा पता है, सीधी सी बात हो, लिखते हैं इधर लाल बटे कक्का, अगर हमें लंब पता है, क्योंकि लंब ये है पांच, अगर हमें लंब पता है और थीटा पता है, अगर लंब पता है तो कौन सा अनुपात लगाया जा सकता है, एक तो ये लगाया जाता है लंब बटे कर्ण वाला, तो कर्ण यहां से निकल आएगा, एक लगाया जा सकता है लंब बटे आधार, यहां से आधार निकल आएगा, सिंपल। या तो ये लगा लूं या तो ये लगा दो। लंब बटे कर्ण मतलब कि साइन थीटा लगा लो। अगर हम साइन थर्टी लगा देते हैं, साइन थर्टी, थीटा यहां पे हमें पता है थर्टी डिग्री है, तो साइन थर्टी बराबर लंब बटे कर्ण। तो यहां पर ऐसा करते हैं, पहले थीटा ही लिख लेते हैं यहाँ पर, क्योंकि हमें मान लेते हैं कि यहां पर थीटा है। तो साइन थीटा अगर हम लगाते हैं तो साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण। तो लंब बटे कर्ण ए बी बटे ए सी, ए बी बटे सर हो जाएगा ए सी। अब थीटा हमें पता है कि यहां पर तीस डिग्री की बात हो रही है, तो साइन तीस डिग्री हो गया। ए बी भुजा कौन सी है, लंब, जो हमें पता है पांच है। क्या ए सी यहां से नहीं निकाली जा सकती है? अब यहां से एसी निकाल सकते हैं ना, क्योंकि थीटा हमें दिया था, इसीलिए थीटा दिया था और एक भुजा दी थी कि आप दूसरी भुजा आराम से निकाल लो। लेकिन हमें यह सोचना है कि यहां पर साइन ही क्यों लिया सर, आपने टेन या कॉट क्यों नहीं ले लिया? अगर टेन ले ले तो भी निकल आएगी, क्योंकि यहां से भी हम लंब बटे आधार लगाएंगे तो आधार निकल आएगा यहां से, ये आधार है हमारे पास बीसी, ठीक। तो एक बार टेन लगा लेंगे। कॉट या हमारे पास कॉसेक क्यों नहीं लिया या सेक कोई नहीं लिया? सेक में सर अगर लेते तो कर्ण बटे आधार होता और कॉस में आधार बटे कर्ण होता, उसका यूज हमें नहीं करना, हमें लंब पहले चाहिए, मतलब कि आधार हमें चाहिए, सिंपल हमें दिया। लंब तो हमारे पास है, अगर हम यहां से चाहिए तो हमें कर्ण चाहिए और आधार चाहिए, तो कर्ण और आधार जहां यूज है उसको हमें चाहिए। यहां पर तो दोनों अननोन हो जाते हैं, आधार और कर्ण दोनों ही नहीं पता है, तो सिंपल यहां पर हमने क्या किया, साइन लगाया। तो एसी यहां से साइन थर्टी क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक बटे दो बराबर पांच बटे एसी। तो एसी इधर भेज देते हैं, एसी बराबर कितना आ गया दस, ये आ गई दस सेंटीमीटर की भुजा, ये आ गया कर्ण दस सेंटीमीटर।
अब तो या तो पाइथागोरस प्रमेय लगा लो, कर्ण पता है, लंब आधार निकालो, या आप एक दूसरा कोण भी लगा सकते हो कि यहां से हम क्या करते हैं सर, टेन और ले लेते हैं, क्योंकि लंब बटे आधार यहां से मिल जाएगा, तो टेन थर्टी और लगा लेते हैं। तो टेन थर्टी बराबर हमारे पास क्या होता है, लंब बटे आधार। तो लंब हमारे पास क्या है, ए बी, आधार हमारे पास क्या है, बी सी। टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है सर, टेन थर्टी की वैल्यू हमें पता है कि tan thirty one by root three होता है, तो टेन थर्टी यहां पर रख दो, one by root three. A B हमारे पास क्या है सर, ए बी हमारे पास पांच है, बी सी हमें निकालना है, तो बी सी भुजा कितनी हो जाएगी सर, बी सी भुजा हो जाएगी पांच रूट तीन, इसका इधर इसका इधर गुणा सेंटीमीटर, यही तो दोनों निकालनी थी। तो टेन और साइन हमने यहां पर लगा लिया, तो एसी और बीसी दोनों भुजाएं हमारे पास आ गई। टेन और साइन क्यों लगाया ये बात समझ में आ गई, क्योंकि हमें लंब पता था, कर्ण निकालना था, यहां भी लंब पता था, आधार निकालना था, थीटा हमारे पास था, तो इसलिए टेन थीटा साइन थीटा लगा लो। थीटा पता है, लंब आधार में एक चीज पता है तो आधार आराम से निकला है, लंब कर्ण में लंब पता है तो कर्ण आराम से निकला है। तो बढ़िया क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगले टाइप का क्वेश्चन था ये, सारे डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन करा देंगे जिससे आपको कोई भी क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट छूटे ना कि सर ये क्वेश्चन जो है हमारे पास, ये इस टाइप का क्वेश्चन हमारे पास छूट गया, ये वाला क्वेश्चन नहीं हो पाया। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन पर, आठवां हो गया, नवे पर चलते हैं। कह रहा है त्रिभुज एबीसी में जिसका कोण क्यू समकोण है, ठीक, फिर से दिया गया है। अब इसने दो भुजाएं दी, देखो पीक्यू बराबर तीन सेंटीमीटर, पीआर बराबर छह सेंटीमीटर, पीक्यू बराबर तीन सेंटीमीटर दे दिया, पीआर बराबर छह सेंटीमीटर दे दिया। कह रहा है क्यूपीआर मतलब कि ये कोण, ठीक, पीआरक्यू ज्ञात करो, मतलब दोनों कोण हमें यहां पर ज्ञात करने हैं, सिंपल सी भाषा में दोनों कोण निकालने हैं, दो भुजाएं हमें यहां पर दे दी है, कोई दिक्कत नहीं, कोण आराम से निकाल सकते हैं। पहले बात कर लेते हैं पी वाले की, कि मान लो ये कोण हमें ज्ञात करना है, ठीक, इस कोण के हिसाब से ये वाली भुजा कौन सी है, लंब है, ये वाली भुजा कर्ण है और ये वाली भुजा हमारी आधार है। इतनी चीजें हमें इस देख को पता है जब हम कोण पी की बात कर रहे हैं। देख रहे हैं, बीच में लिखा यही कोण होता है ना, क्यू पी आर, तो कोण पी की बात हो रही है। पहले कोण पी के निकाल लेते हैं। अब एक चीज बताओ, हमें क्या पता है, कर्ण और आधार, लाल बटे कक्का का फिर से यूज है, बहुत यूज है इसका, लाल बटे कक्का। अब एक चीज बताओ कि कर्ण बटे आधार या आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण कहां मिलेगा या कर्ण बटे आधार कहां मिलेगा? सर आधार बटे कर्ण और कर्ण बटे आधार यहां मिल रहा है, ये इस वाले में। इस वाले का मतलब क्या होता है, कॉस, यही तो लिखा है आधार बटे कर्ण, और आधार और कर्ण हमें दोनों चीज पता है, तो क्या हम कॉस थीटा नहीं लगा सकते? अगर हम इसको थीटा मान लें, सीधी सी बात ये समझो, अगर हम इसको थीटा मान लें कि ये थीटा है, तो क्या यहां से हम कॉस थीटा नहीं लगा सकते? क्यों नहीं लगा सकते? अगर सर कॉस थीटा लगाएंगे तो हमें लंब बटे आधार बटे कर्ण दोनों चीज पता है, आधार और कर्ण। आधार हमारे पास क्या है सर, आधार जो है हमारे पास वो पी क्यू है और कर्ण हमारे पास क्या है, पी आर है, ठीक। तो यहां से लगा देते हैं ना, तो कॉस थीटा ही तो निकालना हमें, तो कॉस थीटा बराबर क्या हो जाएगा, पी क्यू हमारे पास कितना है, पी क्यू हमारे पास तीन है, और पी आर हमारे पास कितना है, पी आर हमारे पास छह है, तो ये छह हो जाएगा। तीन से इसको काट लिया, एक बटे दो, तो कॉस थीटा बराबर क्या आ गया, एक बटे दो। तो यहां से क्या हो जाएगा, एक बटे दो फिर से आ गई। अब एक बटे दो कॉस में किसकी वैल्यू होती है, क्योंकि थीटा निकालना, यहां भी कॉस हो तो यहां भी कॉस चाहिए, तो कॉस में किसकी एक बटे दो वैल्यू होती है सर, कॉस में साठ डिग्री की वैल्यू होती है एक बटे दो। तो बस सिंपल यहां पर लिख देते हैं कॉस थीटा बराबर कॉस साठ डिग्री। तो यहां से थीटा बराबर क्या आ जाएगा, थीटा बराबर आ जाएगा सर यहां से साठ डिग्री। तो यहां से थीटा हमारे पास क्या आ गया, साठ डिग्री। और यहाँ पे किस थीटा की बात हो रही भाई, पी की बात हो रही है। ये कोण थीटा जो है हमारे पास वो हमारे पास पी ही है, तो इसको हम लिख देते हैं ना सीधे थीटा जिसको हमने माना था, कौन सा कोण है सर, क्यू पी आर। तो कोण क्यू पी आर आ गया हमारे पास, क्यू पी आर। तो क्यू पी आर हमारे पास क्या आ गया, साठ डिग्री, क्योंकि पी को हमने थीटा माना था, साठ डिग्री यहां से निकल आया। अब चलते हैं दूसरा आर वाले कोण के पास। आर वाले कोण के पास फिर से वही चीज बदलनी पड़ेगी हमें। क्या बदलना पड़ेगा सर, हमें सर ये चीज बदलनी पड़ेगी, कोण यहाँ पे पी लिया था, अब कोण हमें आर लेना है। तो देखना ध्यान से, अब कोण आर ले रहे हैं, कोण हमने आर लिया, इसको थीटा मान लिया। अब इसके सामने वाली भुजा ये लंब हो गई, ये वाली भुजा आधार हो गई, ठीक। अब हमें क्या पता है, लंब और कर्ण पता है। उस समय आधार और कर्ण पता था तो कॉस लगाया था, अब लंब और कर्ण पता है तो सर लंब और कर्ण के लिए सर साइन होता है, बेस्ट वे होता है कि हम साइन लगा लें तो लंब और कर्ण हमें मिल जाएंगे। तो साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, इसको हमने थीटा मान लिया है, मान लिया है, तो साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, लंब बटे कर्ण। लंब हमारे पास क्या है, पी क्यू, कर्ण हमारे पास क्या है, पी आर। तो यहां से हो जाएगा साइन थीटा बराबर पी क्यू हमारे पास कितना है, पी क्यू सर तीन है, पी आर कितना है हमारे पास छह है, तो तीन एकम तीन, तीन दूना छह, तो साइन थीटा बराबर एक बटे दो। अब साइन में एक बटे दो किसकी वैल्यू होती है, अब साइन में देखेंगे, कॉस में ना देखने लगना भाई, क्योंकि साइन लिखा है इस तरफ, तो साइन लिखा है तो साइन में एक बटे दो वैल्यू होती है तीस डिग्री की, तो सिंपल साइन तीस डिग्री की, तो साइन थीटा बराबर साइन तीस डिग्री, तो थीटा बराबर कितना आ जाएगा सर, थीटा बराबर आ जाएगा तीस डिग्री। और थीटा ये हमारे पास है क्या सर, थीटा हमारे पास जो है ये पी आर क्यू है, तो कोण पी आर क्यू बराबर आ जाएगा हमारे पास थीटा बराबर तीस डिग्री। तो दोनों तीस, ये तीस है वो साठ है, हाँ ये साठ डिग्री का है वो तीस डिग्री का है, कोई दिक्कत नहीं। साठ तीस नब्बे और नब्बे एक सौ अस्सी डिग्री टोटल त्रिभुज का योग होता है, तो सीधा तीस डिग्री का निकला है। दूसरा तरीका भी था इसका कि ये साठ है वो तीस है, वो सीधे निकाल लेते उसको भी, कि ये हमारे पास तीस दिया था, पी हमने, ये हमारे पास कौन सा तीस दिया था, हाँ ये तीस दिया हुआ था, ये हमने साठ निकाला था, ये वाला, ये वाला कोण देखो साठ निकाला था। एक चीज और हो सकती थी, देखो ध्यान से एक चीज छोटी सी बता देते हैं कि ये कोण हमने साठ निकाला अभी, पी कोण पी जो था ये साठ निकाला, ये हमारे पास नब्बे था, साठ नब्बे कितना हो जाता, साठ और नब्बे सर हो जाता डेढ़ सौ, और एक सौ अस्सी से माइनस कर देते क्योंकि तीनों भुजाओं का योग क्या होता है, ये भी हो सकता था। देखो लिख देते हैं, इससे एक चीज थोड़ी सी क्लियर हो जाएगी। देखो अगर इसको मेथड टू यहां से देखते हैं, यहां तक आने के बाद वो ना करना होता अगर, तो हम क्या करते, कोण P plus कोण Q plus कोण R बराबर 180 डिग्री, क्योंकि त्रिभुज की तीनों कोणों का योग कितना होता है 180 डिग्री। कोण P कितना निकाला था 60, कोण Q मान लो हमें 90 पता है कि कोण Q हमारे पास समकोण है तो ये 90 है, और कोण R हमारे पास क्या है वो निकालना है, इसको थीटा मान लेते तो 180, तो थीटा बराबर कितना आ जाता नौ छह पंद्रह डेढ़ सौ, उधर से माइनस हो जाता तो 30 डिग्री यहां से निकल आता, तो भी 30 आता, हमने साइन लगा दिया तो भी 30 आया। ये सेकेंड मेथड है बस बताने के लिए, बाकी कोई दिक्कत नहीं, आप जिससे चाहो उससे कर लो, दोनों से आंसर सेम ही आएगा। क्लियर? तो ये वाला हमारे पास क्वेश्चन कौन सा हो गया, नवा नंबर हमारे पास क्वेश्चन सॉल्व हो गया। मतलब कि हमारे पास ये वाली जो एक्सरसाइज है 8.2 वो भी हम लोगों ने फिनिश कर ली, जो हमारे पास त्रिकोणमिति सारणी पर आधारित जो भी क्वेश्चन बन सकते थे डिफरेंट टाइप के, वो सारे क्वेश्चन हम लोगों ने लगा लिए। ठीक, अब चलते हैं त्रिकोणमिति सर्वसमिकाओं के पास कि त्रिकोणमिति सर्वसमिकाएं हमारे पास क्या होती हैं, त्रिकोणमिति आइडेंटिटीज क्या होती हैं। सब लोग जानते हो तीन हमारे पास त्रिकोणमिति सर्वसमिकाएं होती हैं, खूब पढ़ी हैं आपने, मैं फिर से लिखता हूं एक बार, उनका डेरिवेशन भी आपने पढ़ रखा होगा। यहां पर तो मैं डायरेक्ट सर्वसमिकाएं ही लिखूंगा। Sine square theta plus cos square theta बराबर का वन, एक पहली, दूसरी one plus tan square theta बराबर sec square theta, one plus cot square theta बराबर कॉसेक स्क्वायर थीटा। बेहद important, most important, maximum question इन्हीं सर्वसमिकाओं से ही सॉल्व होंगे। ये तीन सर्वसमिकाएं आपको रटी होनी चाहिए कि sine square theta plus cos square theta one होता है, one plus tan square theta sec square theta होता है, one plus cot square theta cosec square theta होता है। अब इसका यह भी पता होना चाहिए कि अगर यहां से हम इस सर्वसमिका की बात कर लें तो साइन स्क्वायर थीटा बराबर अगर हम केवल लिख रहे हैं तो क्या होगा, कॉस को इधर भेज देते हैं तो one minus cos square theta हो जाता है, या हम कॉस स्क्वायर थीटा बराबर लिख रहे हैं तो ये हमें पता है कि one minus sine square theta हो जाता है। ठीक, क्योंकि इसको इधर उधर पक्षांतर कर रहे हैं, साइन को रखना है तो कॉस इधर ले आओ, कॉस को रखना है तो साइन इधर ले आओ, तो वो दोनों हो गई। ऐसे ही इसके लिए कि यहां से हमें पता होना चाहिए कि टेन स्क्वायर थीटा बराबर क्या होता है sir, sec square theta minus का वन होता है। ठीक, ये बात हमें पता होनी चाहिए। ऐसे यहां से हमें पता होनी चाहिए कि कॉट स्क्वायर थीटा बराबर क्या होता है, sec square cosec square theta, cosec square theta minus का वन। कॉसेक स्क्वायर इधर है, वन को उधर ले गए तो cosec square theta minus one. Basically ये तीन याद रखो, ये तो आप पक्षांतर कर ही लोगे कि ये तीन, अगर ये तीनों याद है, ये पता है, तो इससे आप इधर उधर बदल सकते हो तो वो निकल आएंगे, इससे आप ये बदल सकते हो, इसको आप ये बदल सकते हो।
तो बेसिक जो हमारे पास है वो यही तीन है, ठीक। अब ये ना सोचना कि सर यहाँ थीटा है, कहीं कहीं ए लिखा होता है, कहीं पे सर बी लिखा होता है, कहीं अल्फा लिखा होता है, कहीं बीटा लिखा होता है, कहीं गामा लिखा होता है, उसके लिए ना परेशान होना, ये कोण है सिर्फ। तो थीटा हो, यहाँ पर sine square A cos square A, जो यहाँ लिखा हो वो यहाँ लिखा हो तो वन हो जाएगा, ठीक। यहाँ ए हो बी हो तो यहाँ भी बी है, यहाँ सी है, यहाँ सी है। तो बस ये कोण लिखाने का तरीका है, इसके लिए ना परेशान होना सर आपने थीटा लिखा है हमारी बुक में, ए लिखा है हमारी बुक में, बी लिखा है हमारे में, अल्फा लिखा है, कोई दिक्कत नहीं, कुछ भी लिखा हो, कोण है ये, सिर्फ कोण को प्रदर्शित करने का तरीका है। तो इस प्रकार से ये तीन सर्वसमिकाएं हैं जो बेहद इंपॉर्टेंट है। और कुछ सूत्र और हैं वो और लिख लेते हैं कि हमें पता होना चाहिए, कुछ सूत्र हैं उनको हम लिख देते हैं कि साइन थीटा बराबर होता है वन अपॉन कॉसेक थीटा, ठीक। ऐसे ही कॉस थीटा जो होता है वो बराबर होता है वन अपॉन सेक थीटा के। ऐसे ही टेन थीटा जो होता है वो बराबर होता है वन अपॉन कॉट थीटा के। मतलब आपस में ये सब व्युत्क्रम होते हैं, कॉसेक साइन का, सेक कॉसेक का, कॉट टेन का, टेक कॉट का, कॉस सेक का, साइन कॉसेक का, ठीक। आपस में सारे क्या होते हैं, व्युत्क्रम होते हैं। अगली बात कि सर टेन थीटा बराबर एक फार्मूला और लिख सकते हैं, sine theta upon cos theta. ऐसे ही में अगर हमें कॉट थीटा बराबर लिखना है तो ये क्या हो जाएगा सर, वन अपान टेन होता ही है, तो ये उल्टा हो जाता है, cos theta upon sine theta हो जाता है। तो ये बेसिक फार्मूले हैं जो हम लोगों को याद रखने हैं कि साइन कॉसेक का उल्टा होता है, कॉसेक साइन का, कॉस सेक का, टेन कॉट का, कॉट टेन का। कॉट थीटा बराबर हो सकता है cos theta upon sine theta, tan theta बराबर हो जाएगा sine theta upon cos theta का। ये बेसिक फार्मूले हैं जो मैंने एक जगह लिख दिए हैं, इनको सभी को याद होने चाहिए। इन्हीं से हम सारे क्वेश्चंस लगा लेंगे जो त्रिकोणमिति सर्वसमिकाओं पर आधारित है, ठीक है। तो चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर कि हमारे पास जो दसवां नंबर क्वेश्चन दिया गया इसको पहले सॉल्व करते हैं। तो दसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है कि cosec theta minus cot theta का होल स्क्वायर बराबर है one minus cos theta upon one plus cos theta. चलिए सिद्ध करते हैं इसको, क्या करना है जो कह रहा है क्वेश्चन करते हैं। एलएचएस लेके चलते हैं, इसका बायां पक्ष लेकर हम लोग चलते हैं एलएचएस, और ये आरएचएस प्रूफ करते हैं। एलएचएस में क्या लिखा है, कॉसेक थीटा माइनस का कॉट थीटा का होल स्क्वायर है, ठीक। कॉसेक थीटा माइनस के कॉट थीटा का हमारे पास क्या है, होल स्क्वायर लिखा हुआ है। तो क्या करना है, हमें तो बदलना है कॉस में, तो ऐसा करते हैं कॉसेक को क्या लिख लेते हैं, कॉसेक को लिख लेते हैं वन अपान साइन थीटा और कॉट को लिख लेते हैं कॉस बटे साइन। ये तो हमें पता है, सर्वसमिकाएं हमने पढ़ी रखी है और हमने ये फार्मूले भी पढ़ रखे हैं कि कॉसेक जो होता है वो वन अपान साइन होता है और जो कॉट होता है वो कॉस बटे साइन होता है, इसका होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर लगा देंगे, कोई दिक्कत नहीं। अब आगे बात करते हैं, इसका क्या करते हैं, यहां से एलसीएम ले लेते हैं, नीचे तो साइन थीटा हमारे पास इक्वल है तो यहां पर एलसीएम ले लेते हैं, तो ये हो जाएगा sine theta और ऊपर क्या आ जाएगा, वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, ये हमारे पास निकल आएगा वन माइनस कॉस थीटा और साइन थीटा का हो गया होल स्क्वायर। अब हमने पीछे एक चीज पढ़ी थी, क्या पढ़ी थी कि सर यहाँ से अगर हम देखें, एक काम कर लेते हैं पहले, यहाँ पर एक काम करते हैं कि स्क्वायर अलग अलग कर लेते हैं, मतलब वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर अलग लिख देते हैं और नीचे साइन स्क्वायर थीटा लिख देते हैं। ठीक, हमने यहाँ से स्क्वायर क्या किया, इसके साथ स्क्वायर अलग ले लिया, अंश के साथ हर में स्क्वायर अलग ले लिया। इससे होगा क्या, जो पीछे हमने फार्मूला पढ़ रखा है क्या कि sine square theta plus cos square theta one होता है, यहाँ से साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकाली जा सकती है one minus cos square theta. तो बस लिख देते हैं इसकी जगह one minus cos square theta, क्योंकि हमें सारी चीजें कॉस में चाहिए तो इसलिए साइन स्क्वायर को भी कॉस में बदलना पड़ेगा। तो वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर बटे में हमारे पास क्या आ जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा को हम लिख लेते हैं one minus cos square theta. बस सॉल्व होने वाला है क्वेश्चन। अब ये one minus cos square theta लिखा है, हमें one plus cos cos theta चाहिए। एक चीज ध्यान समझो कि यहाँ से अगर इसको हम वन का स्क्वायर नहीं लिख सकते, A square minus B square, हमने एक फार्मूला पढ़ रखा है sir, A square minus B square बराबर होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी के, ये बराबर होता है। तो ये फार्मूला यहाँ पर यूज में ले लेंगे A square minus B square से, तो ऊपर तो जो लिखा है उसको लिखा रहने दो, वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर। नीचे क्या करते हैं, इसको लिख लेते हैं वन माइनस कॉस थीटा और वन प्लस कॉस थीटा। इससे होगा क्या, इससे ये होगा कि ये one minus cos cos theta का जो होल स्क्वायर है, इससे एक नीचे वाला ये कैंसिल हो जाएगा, वन माइनस कॉस थीटा इससे क्या हो जाएगा, यहाँ पर कैंसिल आउट हो जाएगा कि वन माइनस कॉस थीटा इससे कैंसिल हो जाएगा। अब जो बचा वो हमारे पास वही बचा जो हमें चाहिए था। ऊपर क्या बचा, एक बचा वन माइनस कॉस थीटा, नीचे हमारे पास क्या बचा, वन प्लस कॉस थीटा। ये हमें यहाँ पर प्रूफ करना था, यही हमारे पास क्या है, आर एच एस है सर। तो यहाँ से हमने एल एच एस लेके चले थे और आर एच एस हमने प्रूफ कर दिया, क्वेश्चन का हमारे पास आंसर आ चुका है। तो जो सर्वसमिकाओं वाले जो क्वेश्चन होते हैं इसमें कुछ नहीं करना है हमें, इसमें सिंपली हमें जितने डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन टाइप की हम प्रैक्टिस कर सकते हैं, बस फार्मूले यही हैं, बेसिक यही सर्वसमिकाएं हैं, यही फार्मूले, इन्हीं का हमें अलग अलग रूप में यूज करना है। बहुत सारे क्वेश्चन इस पे बन सकते हैं, अनंत क्वेश्चन इस पर बनते हैं, बस हम लोगों को क्या करना है, इन फार्मूलों और इन सर्वसमिकाओं का उपयोग सीख लेना है कि कैसे कहां पर यूज करना है। क्योंकि ऐसे तो आपको ये लगेगा कि सर आपको कैसे पता कि कॉसेक वन अपान साइन आकर लिखना था, कॉट को कॉस बटे साइन लिखना होगा। ये सबसे ज्यादा सवाल यही रहता है कि सर आपको कैसे पता कि कॉसेक को वन अपान साइन में ही बदलना है या कॉट को कॉस बटे साइन ही लिखना है, कुछ और क्यों नहीं लिखना था या कुछ और जो बदला जा सकता था। तो बेसिक हमारे पास कॉन्सेप्ट यही होता है कि हम बेटा जितनी प्रैक्टिस कर लेंगे इन प्रकार के क्वेश्चन को, तो हमें अगली स्टेप का आइडिया लग जाता है कि अगली स्टेप में अगर हम इस रूप में लिखेंगे, अगर कॉसेक को हमने साइन में बदला है या कॉट को हमने कॉस और साइन में बदला है, क्यों बदला है, क्योंकि हमें पता है कि आरएचएस में हमें क्या चाहिए। आरएचएस में हमें देखते हुए चलना है कि हमें कुछ कॉस के पदों में चाहिए, तो साइन और कॉस में आ जाएगा तो कुछ ना कुछ साइन को फिर कॉस में फिर से बदल लेंगे, क्योंकि साइन और कॉस में फिर से हमारे पास संबंध होता है, तो फिर आगे से कुछ बदल लिया जाएगा।
तो पहले तो हमें इसकी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी होगी। जब बहुत सारे क्वेश्चंस की हम लोगों की प्रैक्टिस हो जाएगी तो आपको आराम से समझ में आने लगेगा कि अगला स्टेप हमें क्या फॉलो करना है, मतलब हमें कौन से उसमें बदलना है, कौन सी समीका लगाना सही रहेगा जिससे आगे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। कभी कभी ऐसा हो सकता है कि आप फंस जाए जाके आगे कि आपने दूसरी समीका लेके चले, कोई बात नहीं, उससे आपको सीखने को ही मिलेगा कि आप वहां पर जाके फंसे तो आपको ये आइडिया लग जाएगा कि जब ऐसी कंडीशन होगी तो अगर हम ऐसा करेंगे तो आगे जाके हम फंस जाएंगे, आगे कुछ सॉल्व नहीं हो पाएगा, आगे हम बढ़ नहीं पाएंगे। लेकिन हमें वहां क्या करना है ये चीज यहां पर इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चले अगले क्वेश्चन पर। एक और क्वेश्चन इसी प्रकार का लगाते हैं, बढ़िया क्वेश्चन है ये, देखने में लंबा सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन बहुत सिंपल है, कुछ नहीं करना है। ये क्वेश्चन हमें दिया गया है sine A plus cos A का whole square, cos A plus sec A का होल स्क्वायर, ये प्रूफ करना है। ठीक, कोई जरूरी नहीं कि इधर से प्रूफ करो, इधर से प्रूफ करो, इधर लाओ, या इधर से प्रूफ करो, इधर लाओ। इससे इसको भी कर सकते हो, उससे इसको भी कर सकते हो, उसके लिए नहीं परेशान होना है। हम एलएचएस लेके चलते हैं। एलएचएस में क्या लिखा है सर? लिखा है साइन ए प्लस का कॉसेक ए, कॉसेक ए का होल स्क्वायर प्लस इधर क्या लिखा है ये cos A plus sec A का होल स्क्वायर। हमने एलएचएस लेके चला, इतना हमने लिख दिया। खोल दो इसको, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये भी ए प्लस बी का होल स्क्वायर, इसमें स्क्वायर लगा है तो सिंपल खोलना ही होगा और तो कुछ करना नहीं होगा। खोलते हैं, देखते हैं क्या बनेगा। ए स्क्वायर मतलब साइन स्क्वायर, फिर बी स्क्वायर तो कॉसेक स्क्वायर प्लस का two sine A cosec A. इसको खोलो, cos square A plus sec square A plus two cos A, two cos A और सेक ए। अब एक चीज ध्यान से देखो, क्या ध्यान से देखना है कि सर यहाँ पर साइन स्क्वायर ए बनना है, यहाँ पर कॉस स्क्वायर ए बनना है, तो sine square A plus cos square A क्या हो जाएगा सर? वन हो जाएगा, तो सिंपल वन लिख लेंगे। प्लस ये कॉसेक स्क्वायर ए है, ये सेक स्क्वायर ए है, तो इसको क्या करते हैं, कॉसेक स्क्वायर ए को हम क्या करते हैं, कॉट में बदल लेते हैं। क्यों कॉट में बदल लेंगे सर, कैसे आपको पता सर कॉट में बदल लेंगे, या सेक स्क्वायर को कोई सर टेन में बदल लेंगे, क्योंकि इस तरफ देखो आरएचएस में हमें क्या चाहिए सर, हमें यहाँ टेन चाहिए, यहाँ पर क्या चाहिए, कॉट चाहिए। यहाँ अगर कॉसेक को हम टेन में बदल लें या इसमें कॉट में बदल लें, कैसे कॉट में बदलें, क्योंकि इसकी समीका है हमारे पास। सर यहाँ पर हमने लिखा है कि one plus cot square A जो होता है वो कॉसेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है, या one plus cot square theta जो होता है वो कॉसेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है। तो कॉसेक स्क्वायर थीटा की जगह हम one plus cot square theta नहीं लिख सकते हैं, लिख सकते हैं तो लिखो ना। तो यहां पर क्या लिख सकते हैं, one plus cot square theta. Cot में इस वजह से लिखा क्योंकि हमें आरएचएस में वो लाना है। ऐसे ही आ जाओ, टू साइन ए कॉसेक ए, तो टू साइन ए है ही, और कॉसेक को क्या करो, वन अपान साइन ए लिख लो, तो साइन ए का काम ही खत्म हो जाएगा, नीचे से कैंसिल कर लेंगे इसको। प्लस कॉस स्क्वायर इसके साथ सेटल हो चुका है। सेक स्क्वायर को क्या करो, one plus tan square A लिख लो। कैसे सर, यहां पर हमने पढ़ा है कि one plus tan square theta जो होता है वो सेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है, तो सेक स्क्वायर ए की जगह one plus tan square A तो लिख दो यहां पर। तो यहां पर क्या हो जाएगा, one plus टेन स्क्वायर ए। ऐसे ही टू कॉस ए लिखा है तो टू कॉस ए लिखा रहने दो, और सेक ए का काम खत्म करने के लिए इसको क्या करो, वन अपॉन कॉस ए लिख लो। इसको वन अपॉन कॉस ए लिखने को कौन मना कर रहा है, लिख लो ना। अब कॉस ए से कॉस ए उड़ा दो, यहां साइन ए से साइन ए उड़ा दो। अब क्या हुआ हमारे पास, एक दो और दो चार और दो छह, यही तो हो जाएगा, तो छह आ जाएगा। यही एक दो दो चार एक पांच और दो सात हो जाएगा। तो यहां से हो जाएगा वन, लिख लेते हैं पहले वन प्लस वन, क्या क्या बचा वो लिख देते हैं एक बार स्टेप में, तो समझ में आ जाएगी सारी चीजें। वन प्लस वन, ये वन ये वन, प्लस का कॉट स्क्वायर ए प्लस का टू, यहां से ये कट गया, फिर प्लस का वन प्लस का टेन स्क्वायर ए प्लस का टू। अब देखो क्या क्या बचा, cot square A tan square A दोनों चीजें मिल गई हमें, दो दो चार एक पांच छह सात, तो सात प्लस कॉट स्क्वायर ए और प्लस का टेन स्क्वायर ए। ये हमारे पास क्या आ गया, ये हमारे पास यहां पर निकल के आ गया जो हमें आरएचएस में यहाँ पे प्रूफ करना था। एलएचएस हमारे पास ये दिया गया था कि एलएचएस हमारे पास ये है, इससे हमने क्या किया यहाँ पर ये आरएचएस यहाँ पर प्रूफ कर दिया। तो ये हमारे पास क्या आ गया, आरएचएस। क्लियर। तो यहां से हमने क्या किया, राइट हैंड साइड में इसको प्रूफ कर दिया। इलेवेंथ क्वेश्चन जो हमारे पास है इसमें हमने क्या किया, जो हमें आरएचएस में चाहिए था वो आराम से प्रूव हो गया। क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत लग रही है, कोई समस्या लग रही है? सिंपल है क्वेश्चन। तो इस टाइप के क्वेश्चन में हमें कुछ नहीं करना है, सिंपल नॉर्मल क्वेश्चन प्रैक्टिस ही करनी है। अब बस हम लोगों का One Shot एकदम समाप्ति की ओर है। लास्ट एक्सरसाइज के क्वेश्चन चल रहे हैं, वो उदाहरण के जो क्वेश्चन है वो मैं लगवा रहा हूँ, बस लास्ट है। बहुत बड़ी बात है अगर आप लोग बैठे हैं लगातार, आपने अगर लेक्चर लिया है तो मैं जानना चाहूँगा जरूर आप लोग कमेंट करके मुझे लास्ट में जरूर लिखना कि किसने किसने पूरा लेक्चर देखा, कौन कौन ऐसा था जो पूरा देख पाया उस लेक्चर को। ठीक है, चले फिर आगे। थोड़ा सा लेंदी है चैप्टर इसलिए थोड़ा सा बड़ा हो गया है, तो आगे बात कर लेते हैं। एक और क्वेश्चन है अपने पास, बढ़िया क्वेश्चन है, इसकी बात कर लेते हैं। ये भी क्वेश्चन सिंपल है, आराम से सॉल्व हो जाएगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से देखो, कह रहा है cot A minus cos A upon cot A plus cos A equal to cosec A minus one upon cosec A plus one. चलो करते हैं, लेके चलते हैं, इसमें भी एलएचएस। अभी तो नहीं समझ में आ रहा क्या लेना चाहिए, अगर आरएचएस लेंगे तो भी एलएचएस आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, आरएचएस से भी आ जाएगा। एलएचएस लेके चलते हैं, एलएचएस से हमें लग रहा है जल्दी आ जाएगा, देखते हैं करके क्या हो रहा है, फिर समझ में आएगा। कॉट ए माइनस का कॉस ए बटे में क्या है, कॉट ए प्लस का कॉस ए। एक काम करो, एक काम क्या करो, काम ये करो कि कॉट को भी कॉस बटे साइन लिख लो, क्योंकि यहां पर भी कॉस है, अगर इसको भी कॉस में परिवर्तित कर लेंगे तो कॉस हम कॉमन निकाल सकते हैं। इसको भी कॉस बटे साइन लिख लेते हैं, क्योंकि कॉट को हमें कहां पे ले जाना है, इसको इधर देखो तो कॉसेक के रूप में बदलना है। अगर कॉसेक के रूप में बदलना है तो कहीं ना कहीं साइन चाहिए, क्योंकि साइन ही वन अपान कॉसेक बनाता है, या कॉसेक वन अपान कॉसेक ही साइन बनाता है, तो हमें कॉस और साइन में ही कुछ चाहिए। कॉस के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहां से कॉट को खोलना पड़ेगा। किसमें सर, इसको खोल देते हैं, कॉस ए बटे साइन ए माइनस का कॉस ए।
और बटे में हमारे पास क्या आ जाएगा, कॉट ए हो जाएगा, यहाँ पर कॉस ए, ये हो जाएगा साइन ए और प्लस का कॉस ए। कोई नहीं, इसके नीचे वन है, मान लो वन है, एलसीएम तो वैसे लेना नहीं पड़ेगा। क्या करते हैं, ऊपर से कॉस ए कॉमन ले लेते हैं, यहां से भी कॉस ए कॉमन ले लेते हैं, यहां से भी कॉस ए कॉमन आ रहा है, दोनों जगह से कॉस ए कॉमन आ रहा है। ऊपर अंश में हम कॉस ए कॉमन ले रहे हैं, तो कॉस ए अगर कॉमन लोगे तो बचेगा one plus sine A minus one, ये तो सॉल्व हो जाएगा तुरंत ही, वन माइनस साइन ए, और नीचे से अगर हम कॉस ए कॉमन ले लें तो ये बचेगा वन अपान साइन ए और प्लस का वन, क्योंकि कॉस ए से हमारे पास कॉमन निकल आया। अब ये कॉस ए से कॉस ए चला जाएगा, वन अपान साइन ए हो जाएगा कॉस ए के माइनस वन, और ये क्या हो जाएगा वन अपान साइन ए, ये भी हो जाएगा कॉस ए के, तो ये भी हो जाएगा कॉस ए के प्लस वन। यही तो हमें आर एच एस में चाहिए था, प्रूव हो गया, कोई दिक्कत, आर एच एस हमारा प्रूव हो गया। कुछ था ही नहीं क्वेश्चन में, सिंपल बस एक स्टेप फॉलो करनी थी कि इस कॉट को हमें कॉस अपान साइन में बदलना था। क्यों सर कॉस अपान साइन में बदला? क्योंकि हमें दिख रहा है कि इधर कॉसेक चाहिए हमें सर, अगर कॉसेक चाहिए तो कॉट को, कॉट को अगर हम कॉस बटे साइन में लेंगे, यहाँ से कुछ कॉस कॉमन आया, यहाँ से कॉस कॉमन आया, कैंसिल हुआ, तो वन अपान साइन बचा, वो कॉसेक में ही बदल देगा। तो आराम से हमारे पास ये क्वेश्चन जो ट्वेल्व है वो सॉल्व हो गया। क्लियर? चले आगे, बारहवां क्वेश्चन हो गया। आप कितने बच्चे अपने? बस यही लास्ट है, लास्ट है, बस पांच मिनट की और क्लास है, क्लास खत्म है अपनी। क्या कह रहा है, बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, काफी बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से देखो। क्वेश्चन ये कह रहा है कि त्रिकोणमिति अनुपातों साइन ए, सेक ए और टेन ए को कॉट के पदों में लिखो। मतलब साइन ए को भी, सेक ए को भी और टेन ए को भी हमें कॉट के पदों में लिखना है, मतलब कॉट ए के पदों में हमें सभी को परिवर्तित करना है। टेन ए को तो डायरेक्टली कर सकते हो, अभी हमने पढ़ रखा है कि सर जो टेन ए होता है वो बराबर होता है वन अपान कॉट ए के। टेन ए का तो मसला ही खत्म, पहला तो कस मसला खत्म कि टेन ए जो होता है वो directly one upon cot A के बराबर होता है, तो इसको डायरेक्टली हमने बराबर लिख दिया। अब चलते हैं किसके पास, साइन ए के पास। अगर चले, साइन ए को हमें लिखना है या सेक ए को हमें लिखना है, तो कैसे लिख सकते हैं? सेक के लिए क्या करना पड़ेगा या साइन के लिए क्या करना पड़ेगा? तो साइन के लिए एक काम करते हैं, त्रिकोणमिति हमने स्वरसमिकाएं पढ़ रखी हैं अच्छे से, ये हमने पढ़ रखी है। हमें यहाँ पर कॉट कहां पर मिलता है, किस स्वरसमिका में कॉट मिलता है, क्योंकि कॉट के पदों में बदलना है। One plus cot square theta बराबर होता है कॉसेक स्क्वायर थीटा, और कॉसेक को हम साइन में बदल सकते हैं आसानी से, क्योंकि कॉसेक जो होता है वो वन अपान कॉसेक साइन बदल जाता है। तो हमें क्या करना है, हमें ओवरऑल कॉट लाना है, तो और कॉसेक के पदों में आएगा, कॉसेक को हम साइन में आराम से बदल लेंगे। तो यही करते हैं ना, हम क्या करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर ध्यान से देखो, हमें क्या चाहिए, हम अगर मान लो साइन ए को हमें लिखना है तो हम एक काम करते हैं, हमें एक स्वरसमिका पत्ती है, कौन सी, कि वन प्लस या कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर, यहाँ ए कोण है तो कॉसेक स्क्वायर ए ले लेते हैं एंगल, कॉसेक स्क्वायर ए बराबर सर होता है one plus cot square A, ठीक, यही तो होता है कॉसेक स्क्वायर बराबर सर होता है one plus cot square A, यहां से हमने लिख लिया one plus cot square A बराबर कॉसेक स्क्वायर थीटा या कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus cot square theta, तो वही हमने लिख लिया कॉसेक स्क्वायर ए बराबर one plus cot square A. अब क्या करना है सर, इस कॉसेक स्क्वायर को वन अपान साइन स्क्वायर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, या स्क्वायर को पहले उस साइड भेज देते हैं, स्क्वायर को हमने उस साइड भेज दिया, तो कॉसेक ए बराबर क्या हो गया, अंडर रूट के अंदर one plus cot square A. हमने क्या किया, ये स्क्वायर था इसको उस साइड भेज दिया तो ये वर्गमूल लग गया। अब कॉसेक ए क्या होता है, वन अपान साइन ए, तो one upon sine A equal to क्या हो गया, one plus cot square A. हमें क्या चाहिए, साइन ए बराबर, तो अगर साइन ए बराबर लिखना है तो ये क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा सीधा, या इससे इससे कर दो, इधर गुणा कर दो तो वन अपान में आ जाएगा, तो one upon one plus cot square आ गया। तो यहां से हमने क्या किया, इस साइन ए को भी हमने क्या किया, कॉट के पदों में आंसर निकाल लिया साइन का। तो साइन का फार्मूला कॉट के पदों में निकल आया, साइन ए बराबर वन अपॉन अंडर रूट के अंदर one plus cot square A. हमने क्यों कॉसेक लिया, क्योंकि कॉसेक को हम साइन में बदल सकते थे और ये कॉट के बराबर था, तो ये सरसमिका यूज करके हमने क्या किया, इसको साइन में परिवर्तित कर लिया, कोई दिक्कत की बात ही नहीं, यहां से परिवर्तित हो गया। अब अंतिम अगर बात करो लास्ट वाला, तो लास्ट में क्या है, सेक ए बचा। अब सेक के लिए हमारे पास क्या है, सेक के लिए कौन सी सरसमिका है सर, ये है सरसमिका one plus tan square theta बराबर सेक स्क्वायर थीटा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, यही लगा लेंगे। टेन है ना इसमें, टेन को हम कॉट में फिर से बदल लेंगे क्योंकि टेन होता है वन अपॉन कॉट, तो वही करते हैं ना, ऐसा करो इसी को कर लेते हैं। हम क्या करते हैं, हमें पता है दूसरी सरसमिका सर होती है one plus tan square A बराबर होता है सेक स्क्वायर ए, ठीक, हमें पता है हमें किसका निकालना है, सेक स्क्वायर ए का मान, तो सेक स्क्वायर ए मतलब सेक ए हो जाएगा सीधा, सेक ए बराबर क्या हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर one plus tan square A, और टेन स्क्वायर ए को एक काम करो, सेक ए बराबर हो गया, स्क्वायर को इस साइड भेजा इसलिए रूट लग गया है, तो वन प्लस टेन को एक काम करते हैं one upon cot square A लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं कि ये तो हो जाएगा sir one upon cot square A, तो one plus one upon cot square A, tan square को हमने one upon cot square A लिख लिया, एलसीएम ले लो, तो सेक ए बराबर क्या हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर यहां से आ जाएगा अंडर रूट के अंदर वन प्लस या cot square A plus one upon cot square A, ठीक। तो यहां से सेक ए बराबर क्या आ गया, ये हमारे पास हो गया। देखो यहां से स्क्वायर है, इस स्क्वायर से ये वाला वर्गमूल एक नीचे वाला हट जाएगा, ऊपर वर्गमूल लगा रहेगा, तो ये आ जाएगा cot square A plus one upon में आ जाएगा कॉट ए।
बस ये हमारे पास सेक ए का फार्मूला आ गया कॉट के पदों में। तो इस क्वेश्चन में कुछ नहीं करना था, सारे फार्मूले एक दूसरे में हमें मिला के कुछ ऐसा बनाना था कि साइन ए को सेक ए के पदों में बोल रहा था, सेक ए को ए, से, साइन सेक और टेन को सबको कॉट ए के पदों में बदलने को बोल रहा था। तो टेन को तो डायरेक्टली हमने बदल लिया, साइन के लिए हमें क्या करना पड़ा कि cosec square A equal to होता है one plus cot square A, और कॉसेक को हम साइन में बदल सकते हैं तो इसलिए बदल लिया, स्क्वायर को हमने उस साइड भेज दिया, रूट लग गया, साइन ए को फिर हमने लिख दिया कॉट के पदों में। अब जब सेक को बदलने की बात आई तो one plus tan square A बराबर होता है सेक स्क्वायर ए, यहां से सेक ए हमने इधर लिख लिया टेन के पदों में, और टेन को कॉट में आराम से बदला जा सकता है जब वन अपॉन उसको हम कॉट में कर लेंगे, तो वन अपॉन कॉट स्क्वायर हो गया, एलसीएम ले लिया cot square A plus one upon में आ जाएगा कॉट स्क्वायर ए। ये स्क्वायर से ये नीचे जो अंडर रूट लगेगा ना, क्योंकि ऊपर भी अंडर रूट नीचे भी अंडर रूट अलग अलग कर सकते हो, तो नीचे वाला अंडर रूट हट गया, ऊपर बचा कॉट स्क्वायर ए प्लस का वन। ठीक, तो बस इतने ही क्वेश्चन थे हम लोगों को जो त्रिकोणमिति समीकाओं में करने थे। सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हमने क्वेश्चन करा दिए ताकि सभी कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाए। ठीक है, क्वेश्चन तो इस पर अनगिनत बन सकते हैं, पर हमें One Shot में ही करना है, तो मतलब सारे मैक्सिमम प्रैक्टिस हो जाए कि किस प्रकार से रिवीजन चल रहा है। तो आप लोग जरूर बताइएगा कि कैसा था ये One Shot, या कैसे चला जो इसका जो हमारे पास फ्लो था चैप्टर का, या अभी जो भी फ्लो चल रहा था चैप्टर वाइज वो हमारे पास कैसा था, आप लोगों को कैसा लगा जरूर हमें कमेंट करके बताइएगा। सबसे बड़ी बात कि किसने पूरा देखा वो भी बताइएगा। तो मिलेंगे जब अगला One Shot आएगा तब मिलेंगे, और अगला One Shot कोशिश करना एक बार हमें कमेंट करके बता देना कि किस चैप्टर का आपको One Shot चाहिए। जब भी मतलब आगे की One Shot देंगे हम आपको, तो आप एक बार मुझे बता दीजिएगा कमेंट करके कि किस चैप्टर का चाहिए। कुछ बच्चों ने लिखा था पिछले One Shot में कि थ्री या फोर का उन्हें चाहिए, तो मैं थ्री फोर का बना दूंगा। वैसे इस चैप्टर से रिलेटेड जो हमारे पास One Shot है वो चैप्टर नाइन है, क्योंकि इसी से रिलेटेड टॉपिक है त्रिकोणमिति का अनुप्रयोग, तो या तो उसका बना देंगे अगर आप लोग बोलोगे, नहीं तो ये थर्ड या फोर्थ का भी बन जाएगा। और सभी लोग जरूर कमेंट करके बताइएगा कि कैसी थी क्लास, कैसा फीडबैक जो है, जो भी वो जो भी आपको लगा जरूर आप हमको बताइएगा कमेंट करके, ताकि आपको अगला One Shot अच्छे से और अच्छे से मिल सके। ठीक है, मिलते हैं अगले One Shot के साथ। Tata bye bye.